Good morning everyone. Welcome to Unacademy platform. So this is the eighth lecture which we will going to continue, जिसमें हम जितने भी मेजर अमेंडमेंट्स हुए हैं उनके बारे में पढ़ेंगे, चाहे वो बैटिंग और गैम्बलिंग के बारे में हो, या फिर एयरपोर्ट अथॉरिटी बिल के बारे में हो, या फिर टोबैको के बिल के बारे में होगा, या फिर foreign contribution regulation act, FERA और फेमा में क्या डिफरेंस होता है, क्योंकि हमारे देश में एनजीओज जो हैं, नॉन गवर्नमेंटल एंटिटीज जिनको हम बोलते हैं, नॉन गवर्नमेंटल ऑर्गेनाइजेशंस, उनका काफ़ी ज़्यादा क्या है यहाँ पर रोल हमें देखने को मिलता है। तो ये सारी चीज़ें को क्या है हम यहाँ पर पढ़ेंगे एक एक कर कर और उनको समझेंगे, और उसके बाद MCQs हैं तो वो MCQs को लगाना, तो आपका वो जो टॉपिक है वो क्लियर हो जाएगा। Clear? Hello Vicky, hello Aniket. तो क्या पढ़ना है हमें एट्थ लेक्चर में? सारे मेजर अमेंडमेंट्स, उनके एक्ट्स और उसमें क्या कही गई बातें हैं, वो सारी चीज़ों को हमें यहाँ पर जानना होगा। ठीक है, तो सारे अमेंडमेंट को हम मेजर अमेंडमेंट इससे ज़्यादा नहीं पढ़ने हैं। एनजीओज को फोकस में रखना है क्योंकि एनजीओज में काफ़ी ज़्यादा चेंजेस जो है सरकार लेकर आई थी उनके रूल्स एंड रेगुलेशन में। तो एनजीओज हैं, एनजीओज के बाद हमारा जो अभी कंज्यूमर प्रोटेक्शन एक्ट है, तो कंज्यूमर प्रोटेक्शन एक्ट, एनजीओज, इन सब के बारे में हमें अच्छे से जानना होगा और इनके बारे में हमें अच्छे से पढ़ना होगा। Clear? Good morning Yogesh. So this all are the topics which we will going to cover today. ये सारे टॉपिक हैं जिनको कवर करना है, जैसे कि फॉरेन कंट्रीब्यूशन रेगुलेशन एक्ट है, रेगुलेशन ऑफ एनजीओज है, सिगरेट एंड टोबैको उनका क्या प्रभाव पड़ता है हमारे यहाँ पर, और इसके बाद एयरक्राफ्ट बिल, एयरक्राफ्ट का जो बिल पार्लियामेंट में पास हुआ था, and betting in India. Betting मतलब क्या होता है, जो जुआ, गैम्बलिंग जिसे हम बोलते हैं ना, तो गैम्बलिंग, तो लोढ़ा कमेटी आई थी तो उसने क्या बोला था कि गैम्बलिंग को हमें लीगल कर देना चाहिए, मगर लॉ कमीशन आई उसने बोला कि नहीं, हमें इसको अभी इलीगल रखना चाहिए। तो हमारे देश में अभी क्या है, हमारे देश में अभी गैम्बलिंग इलीगल है। तो ये सारी चीजों को हमें यहाँ पर पढ़ के आगे बढ़ के साथ में करना होगा। क्लियर हो गई बात? चलो we will start the class. And इसके अलावा कुछ पढ़ने की यहाँ से जरूरत नहीं होगी क्योंकि ये बिल और एक्ट इससे ज्यादा यहाँ से आपको नहीं पूछेंगे। मगर एक बात याद रखिएगा, एनवायरमेंट इंपैक्ट असेसमेंट 2006 ये पूछा गया था, इसको कंपेयर किया गया था 2020 से, ये था UPSC के मेंस एग्जामिनेशन पेपर। तो इस तरीके से क्वेश्चन जो है UPSC वो पूछ रही है, चाहे वो ड्राफ्ट से क्वेश्चन पूछेगी या फिर वो बिल से क्वेश्चन पूछती है या फिर वो एक्ट से क्वेश्चन पूछती है। तो इस तरीके से क्या है, now they are asking question. Okay, तो अकेला हमें इस तरीके से ही नहीं पढ़ना, दोनों पर्सपेक्टिव से भी लेकर हमें यहाँ पर आगे बढ़ना होगा। क्लियर हो गई बात?
Okay, so let's begin the class. Before this I would like to introduce Unacademy platform. Unacademy is India's largest education platform providing education to lakhs of students, जहां पर आपको daily live classes, live test and quiz, unlimited access to the classes and structure course मिलता है। 100 प्लस टॉप एजुकेटर्स आपको Unacademy के प्लेटफॉर्म पे मिलते हैं। My name is Tarkeshwar Jain, I am teaching you PSIR optional, current affair, history and polity sections related to UPSC solely, क्योंकि UPSC के ही बारे में आपको यहाँ पर सारी जानकारी मैं दे रहा हूँ। इसके अलावा this is my achievement, this is my qualifications and this is my Telegram channel, जहाँ से आपको जो हर सारे जो भी मैं पढ़ाता हूँ उसकी पीडीएफ आपको यहाँ से कलेक्ट कर सकते हैं। 28 अप्रैल से अगर आप पहले Subscription प्लान को खरीदेंगे तो आपके लिए वन ईयर का Subscription प्लान जो है उसमें 20 बुक्स जो कि UPSC से रिलेटेड है वो सब आपको क्या है फ्री ऑफ कॉस्ट मिल जाएंगी, जिसमें आपको Current Affairs मिलता है अपडेटेड, यहाँ पर लास्ट ईयर के क्वेश्चन पेपर मिलते हैं और सारी चीज़ें यहाँ पर आपको मिलती हैं। Unacademy में एक और सुविधा उपलब्ध है कि नेक्स्ट ईयर का जो प्रीलिम्स एग्जामिनेशन है उसके पहले जब तक प्रीलिम्स एग्जामिनेशन नहीं हो जाता है तब तक आपके लिए क्या है, आपको ये ऑफर वैलिड रहेगा आपके Subscription प्लान का। अगर आप इसको 28 अप्रैल से पहले खरीदते हैं, आपको यहाँ पर कोड अप्लाई करना है TJLIV। आइकॉनिक प्लस दो ऑप्शन यहाँ पे ऑप्शन देती है Unacademy. इसके अलावा जीएस प्लस ऑप्शनल अगर आप साथ में लेते हैं तो वो भी आपके लिए दो ऑप्शन होते हैं और यहाँ पर आपको ये कॉस्ट पड़ता है सिक्सटी थ्री थाउजेंड रुपीज़ का। तो आपको यहाँ पर कोड क्या अप्लाई करना है, TJLIV code apply करना है। फिर क्या मिलता है, Unacademy आपको लोन की भी सुविधा देती है। तो लोन क्या है, कोई ब्याज नहीं देना, कोई प्रोसेसिंग फीस नहीं देना, कोई भी हिडन चार्जेस नहीं देना। आपके जो यूट्यूब का Subscription है ना, डिस्क्रिप्शन लिंक, वहां पर जाना है, फॉर्म को भरना है, वहां कोड पूछेगा, कोड में आपको TJLIV लिखना है, एजुकेटर का नाम पूछेगा, Tarkeshwar Jain लिखना है और ये जो लोन है वो आपके लिए सारी सुविधाएं वहां पर उपलब्ध हो जाएंगी। Unacademy फ्री में टेस्ट सीरीज भी देता है, 14 अप्रैल से नए बैचेस भी शुरू किए गए हैं और स्कॉलरशिप के जो टेस्ट है वो भी आपके लिए Unacademy के द्वारा यहाँ पर शुरू किए गए हैं, जहाँ पर आपको अप्लाई करना है कोड TJLIV और आपके अगर टॉप 3 रैंक में आते हैं तो आपका 1 ईयर का Subscription प्लान जो है वो आपको फ्री में मिल जाएगा। Clear? Good morning Nidhi, good morning Yogesh. तो कल की जो क्लास थी वो अच्छे से नहीं हो पाई थी, अपनी 2 बजे वाली क्लास, उसमें मैंने आपको कंज्यूमर प्रोटेक्शन एक्ट पढ़ाया था। तो ये जो है मैं सोचा था कि एक बार और आपको ये दोबारा से पढ़ा दूं, क्योंकि ये जो टॉपिक है ये काफ़ी न्यूज़ में है, क्योंकि यहाँ पर हम जो बात करते हैं वो ई कॉमर्स, ई कॉमर्स क्या होता है, अमेजॉन, फ्लिपकार्ट, ईबे, ये सारी जो बड़ी बड़ी जो कंपनीज है उनके बारे में ये कानून लाया गया है। उनको कैसे तरीके से हम रोक लगाएंगे, उनके ऊपर किस तरीके से लगाम लगाएंगे, उनको किस तरीके से हम फ्रॉड से बचा सकते हैं बड़े बड़े कंट्रीज, बड़े बड़े कंपनियों से लोगों को। तो ये सारी चीज़ें क्या है, कंज्यूमर प्रोटेक्शन एक्ट में लिखी गई है। क्लियर हो गई बात? तो इसको हम एक बार अच्छे से पढ़ लेंगे जिससे कि आपका ये कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाए। देखो, जो हमारा कंज्यूमर प्रोटेक्शन एक्ट है 1986 का, इसने रिप्लेस किया है कंज्यूमर प्रोटेक्शन एक्ट 2019 1986 का जब एक्ट आया था तो उसमें क्या था कि आईटी से रिलेटेड, मतलब इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी से रिलेटेड कोई बड़ी बात नहीं होती थी, क्योंकि इस टाइम क्या था, पहले देश में कंप्यूटर आया आया था, है ना, तो कहाँ पे अपनी इतनी बड़ी बात होती थी। 2019 के आने तक क्या हो गया, बड़ी बड़ी मार्केटिंग कंपनीज आ गए, हमारे पास स्मार्टफोन आ गए, हमारे पास स्मार्टफोन में एप्लीकेशंस आ गए, काफ़ी सारी स्मार्ट टीवी आ गई, smartphone, smart laptop, smart सब कुछ आ गया, है ना। तो ये सब चीज़ों से क्या हुआ कि कई सारे ऐप के थ्रू हमारे यहाँ पर व्यापार होने लगा। अब वो ऐप जो है अभी तक क्या था, उनके ऊपर कोई लगाम नहीं था, मतलब सरकार का कोई भी उनके ऊपर जोर नहीं चलता था। क्यों? क्योंकि कोई कानून ही नहीं था जिस ऐप के थ्रू वो जोर चला सकते थे। क्या किया अभी सरकार ने, जब देखा कि काफी सारे फ्रॉड हो रहे हैं, काफी सारे लोग जो हैं अमेज़न से सामान मंगाते हैं मगर उनका जो सामान वो रिटर्न करते हैं तो कभी उसमें ईंट पत्थर निकल आते हैं। तो इन सब चीजों को ध्यान में रखते हुए कंज्यूमर, कंज्यूमर कौन होता है, जो खपत करता है। मैंने आपको कल भी एग्जाम्पल बताया था कि मैगी, मैगी क्या है, मैगी बनाने वाली कंपनी होगी मैन्युफैक्चरर, है ना, जैसे नेस्ले, तो नेस्ले क्या है, मैन्युफैक्चरर हो गई, तो ये क्या करेगी, सप्लाई करेगी। डिमांड को कौन पूरा करेगा, तो डिमांड को पूरा करेगा जो खाता है, मतलब खपत करने वाला इंसान होगा, जिसको हम बोलते हैं कंज्यूमर। आपने मिंत्रा का नाम सुना होगा। मिंत्रा क्या है, मिंत्रा एक कपड़ा बाजार में खूब, खूब बड़ी इंडस्ट्री, जिसको हम बोलते हैं टेक्सटाइल इंडस्ट्री, जिसमें आप शॉपिंग कर सकते हैं, हर बड़ी चीज, हर छोटी चीज रिलेटेड टू कपड़ा, है ना। तो इसमें मिंत्रा का काम क्या है, तो मिंत्रा एक मीडिएटर है जो कि मैन्युफैक्चरर से उठाती है सामान और डायरेक्ट कंज्यूमर को देती है। कंज्यूमर को कोई दिक्कत ना आए, कंज्यूमर कोई दिक्कत को फील ना करे, इन सब चीजों का ध्यान कौन रखता है, मिंत्रा रखता है। पहले क्या होता था कि लिवाइस जैसी कंपनी डायरेक्ट स्टोर होते थे, अभी भी स्टोर होते हैं लिवाइस के, आप जाते होगे इनके यहाँ से कोई सामान खरीदते होगे, मगर पहले और अभी में जाकर स्टोर में सामान खरीदने में क्या है, आपको तुरंत दिख जाता है कि वो सामान में कोई चीज फटी तो नहीं है, अगर उसके स्टिचिंग तो नहीं निकली है, तो ये सारी चीजें आप देख सकते हो। मिंत्रा के साथ क्या केस है कि मिंत्रा ने अगर कोई सामान भेजा तो उनकी पंद्रह दिन की रिटर्न पॉलिसी होती है, मगर कई बार क्या करते हैं वो रिटर्न नहीं करते हैं और वो आपके ऊपर उल्टा आरोप लगाते हैं। इन सब चीजों से बचने के लिए कंज्यूमर प्रोटेक्शन एक्ट 2019 को हमारी सरकार लेकर आई। अब 2019 जो है उससे किस तरीके से डिफरेंट है 1986 से, वो हमें देखना पड़ेगा। तो पहला जो डिफरेंस है वो है रेगुलेटर का। पहले क्या था कि पहले हमारे देश में कोई भी रेगुलेटर नहीं होता था, मतलब अगर हमारे देश में कोई धोखा हुआ, किसी इंसान के साथ फ्रॉड हुआ, तो कोई रेगुलेटिंग एजेंसी नहीं थी उसको देखने के लिए, कोई जैसे उसके ऊपर कोई बैठा नहीं था। अभी क्या किया है कि सेंट्रल कंज्यूमर प्रोटेक्शन अथॉरिटी यहाँ पर बनाई गई है जो कि सारे कंज्यूमर से रिलेटेड कानूनों को देखेगा। अभी जो सेंट्रल कंज्यूमर प्रोटेक्शन अथॉरिटी है ये हमने देख लिया। दूसरा, पहले हमारे देश में क्या था, कंज्यूमर कोर्ट हुआ करते थे, मगर कंज्यूमर कोर्ट में ऑफिस कहाँ होता था, ऑफिस होता था जहां पर सेलर होता था। मतलब कि अगर लिवाइस का आउटलेट कहाँ पर है, गुड़गांव में है, और मुझे कोई दिक्कत है और मैं कहाँ रहता हूँ, मैं रहता हूँ मध्य प्रदेश में, तो मुझे गुड़गांव जाना पड़ता था कंप्लेंट को फाइल करने के लिए। अभी क्या कर दिया, अभी उल्टा कर दिया। अभी जो भी कंप्लेंट होगी तो मैं जहां रहता हूं मैं वहां पे अपनी कंप्लेंट को फाइल कर सकता हूं। ये बहुत ही क्या है, अच्छा टर्निंग पॉइंट हमारे यहाँ पर देखने को मिला।
ये बात क्लियर हो गई। फिर थर्ड आता है वो है प्रोडक्ट की लायबिलिटी। कंज्यूमर जो है यहाँ पर कंपनसेशन मांग सकता है कॉस्ट बाय द प्रोडक्ट और सर्विसेज। अगर कोई किसी ने सर्विसेज प्रोवाइड करी, जैसे आपके घर में एसी ठीक करने आया, आपने सुना होगा अर्बन क्लैप। अर्बन क्लैप क्या है? तो अर्बन क्लैप है हमारा कि घर घर में एसी ठीक करना, घर में बाल काटने के लिए आना, ये सब अर्बन क्लैप का काम करते हैं। अब अर्बन क्लैप वाला आपके पास आया, मगर आपके यहाँ पे एसी का वो वायर ठीक किया और उसने कई ज्यादा कम ज्यादा पैसे मांग लिए। इन सब चीजों का ख्याल क्या होगा? तो प्रोडक्ट की लायबिलिटी, सर्विसेज और प्रोडक्ट की लायबिलिटी को अभी जो है कंज्यूमर कंपनसेशन मांग सकता है कि आपने मेरे से नाजायज पैसे लिए थे। पहले क्या था, ऐसा कोई प्रावधान नहीं था। पहले आपको डायरेक्टली सिविल कोर्ट में भागना पड़ता था। सिविल कोर्ट मतलब कि आपके या तो कोई आसपास का सिविल कोर्ट होगा या हाई कोर्ट होगा, वहां पर जाना पड़ता था। तो कंज्यूमर की बातें पहले नहीं सुनी जाती थी। फोर्थ क्या हुआ, वो हुआ पेक्यूनरी ज्यूरिसडिक्शन। पहले मैक्सिमम सजा डिस्ट्रिक्ट में कितनी सुना सकते थे, वो था 20 लाख। अभी क्या है, 1 करोड़ तक की सजा यहाँ पर सुना सकते हैं। नेशनल लेवल पर अगर कोई बहुत बड़ा कानून ब्रीच हुआ है तो अबाउट 10 करोड़ तक यहाँ पर क्या है केसेस देखेंगे, वो देखे जाएंगे नेशनल में। स्टेट में अप टू 10 करोड़ देखे जाएंगे और डिस्ट्रिक्ट में 1 करोड़ तक के केसेस को यहाँ पर देखा जाता था। पहले ये क्या था, पहले कम था। फिर क्या हुआ, ई कॉमर्स को लेकर पहले कोई भी प्रावधान नहीं थे, अभी ई कॉमर्स को लेकर यहाँ पर काफी सारे क्या है चेंजेस हमें देखने को मिले। मीडिएशन सेल, मीडिएशन सेल का मतलब क्या हुआ कि देखो जैसे मिंत्रा, ये भी एक मीडिएटर है ना कंज्यूमर का और मैन्युफैक्चरर का। ऐसे ही अगर कोई दिक्कत हुई, जैसे मुझे कोई दिक्कत हुई लेवाइस से, तो मैं डायरेक्टली कहाँ मिंत्रा तो नहीं जाऊंगा, मिंत्रा जाऊंगा भी तो मिंत्रा मेरी बात नहीं सुनेगा। तो इन सब चीजों में जब मैं केस फाइल करूंगा तो मीडिएशन सेल लगा सकते हैं। मतलब मीडिएशन सेल एक कोई बीच में आ जाएगा और वो बोलेगा कि कोर्ट मत जाओ भाई, आपका समय खराब होगा, आप क्या रखो, आप यहीं रहो, मैं आपका कोर्ट का क्या है सारा काम कर दूंगा। तो मीडिएशन सेल भी बन गया, ई कॉमर्स के लिए भी प्रावधान हो गए, ज्यूरिसडिक्शन भी बढ़ा दिया गया, लायबिलिटी भी बढ़ा दी गई, कंज्यूमर कोर्ट भी बना दिया गया और रेगुलेटर भी बना दिया गया। सभी को क्लियर हो गई ये बात? Good morning Priyanka, good morning Lal Bahadur, good morning Nidhi. सभी को क्लियर हो गया ये जो मैं आपको समझा रहा हूं? चलिए अब अपन क्या करेंगे, अब अपन अंदर जाएंगे थोड़ा, क्योंकि हम क्या पढ़ रहे हैं, हम UPSC के बारे में पढ़ रहे हैं। खाली ये जानना कि एक रेगुलेटिंग अथॉरिटी बनाया उससे काम नहीं चलेगा, उस रेगुलेटिंग अथॉरिटी के अंदर काम क्या होता है वो भी हमें यहाँ पर देखना पड़ेगा। तो इसका प्राइमरी ऑब्जेक्टिव क्या है, जो अथॉरिटी हमने बनाई है उसका प्राइमरी ऑब्जेक्टिव है प्रमोट करना, प्रोटेक्ट करना और एनफोर्स करना कंज्यूमर्स के राइट्स के लिए। और इसको कौन असेस करेगा, तो इसको असेस मतलब इसकी मदद कौन करेगा, वो है डायरेक्टर जनरल ऑफ इन्वेस्टिगेशन। और जब वो इन्वेस्टिगेशन पूरी कर देगा तो वो पूरी करके किसको सौंपेगा, तो वो कंसर्न अथॉरिटी मतलब इसको अपनी रिपोर्ट सौंप देगा। तो ये क्या हुआ, हमारे यहाँ पर सेंट्रल कंज्यूमर प्रोटेक्शन अथॉरिटी का काम हुआ। इसके पास एम्पावरमेंट क्या है कि ये अनसेफ गुड्स एंड सर्विसेज को ये चेक करेगा, ये इन्वेस्टिगेशन करेगा अगर किसी के साथ कंज्यूमर राइट्स का वॉयलेशन हुआ है, इंस्टीट्यूशन कंप्लेंट का यहाँ पर कुछ भी प्रावधान हुआ है, तो इसका काम ये होगा।
फिर अगर ऑर्डर का डिसकंटिन्यूएंस हुआ है और अनफेयर ट्रेड प्रैक्टिसेस हुए हैं, मतलब कि व्यापार अच्छे से नहीं हुआ और एडवर्टीजमेंट सही नहीं दी गई। आपने देखा होगा अमेज़न पर जब आप सामान खरीदते हो तो कोई भी सामान के ऊपर ढंग से डिस्क्रिप्शन नहीं दिया होता, मेजरली सामान के ऊपर क्या है ढंग से डिस्क्रिप्शन नहीं दिया होता। तो आपको क्या करना है, तो आपको यहाँ पर यह देखना है कि मेरा जो प्रोडक्ट मैंने मंगाया है क्या उसकी फेस जो उसने फोटो लगाई थी वो फोटो में वही प्रोडक्ट है। कई बार मंगाया आपने जूता, पहुंच गया चप्पल, तो ये सब चीजें क्या है, यहाँ पर पेनाल्टी आप लगा सकते हैं मैन्युफैक्चरर पर, एंडोर्सर्स पे और पब्लिशर्स पे, अगर वो मिसलीडिंग एडवर्टीजमेंट करते हैं, अगर वो मिसलीडिंग फोटो वगैरह अपने अमेजॉन या ई कॉमर्स वेबसाइट पे लगाते हैं। क्लियर हो गई बात। फिर आता है हमारा कि सुओ मोटो केसेस भी अब फाइल हो सकते हैं। सुओ मोटो केसेस मतलब कि कोर्ट के अंदर अब जो है कोर्ट खुद से अपना केस को फाइल कर सकता है, ये कहकर कि आपने इस अत्याचार इसके खिलाफ ज्यादा किया। तो on the behalf of the customer initiating class action suit. और क्लास एक्शन का मतलब क्या होता है, वो होता है रिप्रेजेंटेटिव एक्शन, मतलब कि ये एक फॉर्म ऑफ का लॉ सूट होता है जहां पर बहुत सारे लोग एक साथ आते हैं। जैसे कल मैंने आपको एग्जाम्पल दिया था, वो था सहारा ग्रुप का। सहारा ग्रुप का क्या एग्जाम्पल था कि सहारा एक बैंक था, आपने सुना होगा जब क्रिकेट में क्रिकेट खेलते थे तो सचिन तेंदुलकर के वहां पर सहारा का ब्रांड एम्बेसडर, जैसे आज आपको बाईजू दिखता है उस टाइम पे सहारा दिखता था। तो इतनी बड़ी कंपनी थी सहारा। अचानक से क्या हुआ, इंसॉल्वेंट हो गई, दिवालिया हो गई कंपनी। जब वो कंपनी दिवालिया हुई तो उसके साथ क्या हुआ कि कई सारे लोगों का पैसा उसमें डूब गया। और जब कई सारे लोगों का पैसा डूबा तो वो क्या हुआ कि वहां पर उन्होंने कंप्लेंट फाइल करी। तो यहाँ पर कंप्लेंट एक इंडिविजुअल ने फाइल नहीं करी, यहाँ पर कलेक्टिव कंप्लेंट को फाइल किया गया। और वो कलेक्टिव कंप्लेंट कैसे फाइल हुई, वो फाइल हुई है लॉ सूट के द्वारा, मतलब क्लास एक्शन के द्वारा वो कंप्लेंट को यहाँ पर फाइल किया गया। तो it is filed generally when a number of people have suffered the similar injuries, मतलब कई सारे लोगों ने एक ही तरीके का क्या है गुनाह देखा होगा, मतलब उनके साथ एक ही तरीके का फ्रॉड हुआ होगा, उस केस में रिप्रेजेंटेटिव एक्शन और क्लास एक्शन देखा जाता है। यहां तक क्लियर हो गया। अब छह प्रकार के जो है यहाँ पर राइट्स हमें प्रोटेक्ट करते हैं एक्ट के अंदर। वो क्या है कि यहाँ पर राइट टू बी प्रोटेक्टेड है, इन्फॉर्म करना जरूरी है कंज्यूमर को। ये सारा चीजें क्या है, ये सारी चीजें कंज्यूमर से हित के रिलेटेड है। जैसे राइट टू कंज्यूमर का अवेयरनेस, जैसे कंज्यूमर को अवेयर करना आपको जरूरी होगा, अगर उसके साथ कुछ गलत हुआ है तो रिड्रेसल मैकेनिज्म होना जरूरी होगा, उसको सुनवाई जरूरी होगी, उसको अश्योरेंस देना जरूरी होगा और उसका इन्फॉर्म करना भी हमें यहाँ पर जरूरी होगा कि उसको क्या क्वालिटी आप प्रोवाइड कर रहे हो, क्या पोटेंसी है, क्या प्योरिटी है, क्या स्टैंडर्ड आपने रखा है। ये सारी चीजें कंज्यूमर के जानने का अधिकार हमें मिलता है। ये सारी चीजें क्या है, कंज्यूमर का अधिकार आपको यहाँ पर दिखेगा। अब कुछ सिंप्लीफिकेशन हैं कंज्यूमर डिस्प्यूट एडजुडिकेशन प्रोसेस में, वो हमें देखना पड़ेंगे। तो क्या है इसमें, अभी हमने क्या देखा था कि मीडिएशन सेल रहेंगे, मगर स्टेट और डिस्ट्रिक्ट के जो कमीशन हैं उनके पास एम्पावरमेंट किया गया है कि वो अपने कानून को खुद से रिव्यू कर सकते हैं। मतलब पहले कोई फैसला सुनाया, अब वो फैसला अगर किसी कंपनी के हित में सुनाया था तो अभी क्या हो सकता है कि वो अपना रिव्यू खुद से कर सकते हैं कि मैं ये रिव्यू करता हूं इस फैसले को दोबारा सुनाने के लिए, मेरे से पहले गलती हो गई। तो इस तरीके का काम क्या है स्टेट और डिस्ट्रिक्ट कमीशन में हो सकता है। एम्पावरमेंट है कंज्यूमर कमीशन का कि वो एनफोर्स कर सकते हैं अपने कानूनों को।
फिर है एडमिसिबिलिटी ऑफ कंप्लेंट। अगर क्वेश्चन जो है वो 21 दिन में पूरा नहीं होता, मतलब कि कंज्यूमर ने अगर कंप्लेंट को फाइल करा है तो 21 दिन में उसका फैसला सुनाना जरूरी होगा, और अगर नहीं करेंगे तो वो क्या है, हायर अथॉरिटी के पास अपना फैसला सुनाने के लिए जा सकते हैं। फिर ease of approaching consumer commission, जैसे कि filing from place of residence, work, e filing, तो ये सारा काम क्या है, ये सब काम हो रहा है हमारे देश में एनफोर्समेंट बढ़ाने के लिए, मतलब जल्दी जल्दी फैसले आए जिससे कि हमारा कंज्यूमर भी लाइन पर रहे, हमारा मैन्युफैक्चरर भी लाइन पर रहे और दोनों मिलकर ढंग से काम करें। कई बार कंज्यूमर भी बदतमीजी करता है, आप सभी ने देखा होगा कि जोमेटो वाला केस था, जब वो एक लेडी थी जिसने गलत आरोप लगाया था जब डिलीवरी बॉय उसके पास आया था। तो ये सब क्या है, ये सब कई बार कंज्यूमर भी काम करता है ऐसा, तो कंज्यूमर का काम भी क्या है, गलत है। तो दोनों को एक एथिकलिटी, डिग्निटी को मेंटेन करना यहाँ पर ये सिखाता है। फिर क्या होता है, ऑल्टरनेटिव डिस्प्यूट रिसोल्यूशन मैकेनिज्म, ये सबसे अच्छी चीज है। आपने ये वर्ड मैंने कई बार आप लोगों को क्लास में पढ़ाया था कि ऑल्टरनेटिव डिस्प्यूट रिसोल्यूशन मैकेनिज्म क्या होता है। मतलब क्या होता है कि डायरेक्टली कोर्ट ना जाओ, उससे पहले आप एक मीडिएशन सेल के पास चले जाओ, जिससे कि आपका टाइम भी बचेगा, कोर्ट का टाइम भी बचेगा और आपका जो फैसला है वो जल्दी आ जाएगा। अल्टीमेटली हम कोर्ट क्यों जाते हैं, कोर्ट इसलिए जाते हैं ना कि हमारा टाइम बचे और हमारे लिए न्याय सही मिले। तो ये ऑल्टरनेटिव डिस्प्यूट रिसोल्यूशन मैकेनिज्म में दोनों काम आपको यहाँ पर देखने को मिलेंगे। तो एक complaint will be referred by consumer commission for mediation, जहां पर स्कोप जो होगा अर्ली सेटलमेंट का एग्जिस्ट हो सकता है, मगर इसमें पार्टी को पहले देखो, जितने भी ऑल्टरनेटिव डिस्प्यूट रेसोल्यूशन मैकेनिज्म होते हैं उसमें दोनों पार्टी को एग्री होना पड़ेगा कि हम मीडिएशन सेल से अपना काम करवाएंगे, मतलब अपने न्याय को मीडिएशन सेल से दिलाने की अनुमति देते हैं। मीडिएशन जो होगा वो मीडिएशन सेल के द्वारा होगा, एस्टेब्लिश होगा कंज्यूमर कमीशन के अंदर, और कोई भी अपील जो है उस मीडिएशन सेल के खिलाफ फिर ना तो हम सुप्रीम कोर्ट में जा सकते हैं, ना ही हम हाई कोर्ट में कर सकते हैं। यहां तक क्लियर हो गया। अब आता है ई कॉमर्स एंटिटी। ये सबसे बड़ा और सबसे अच्छा फैसला है ई कॉमर्स एंटिटी के खिलाफ, वो है कि कोई भी रिटर्न करते हैं जब हम पैकेज, देखो अगर आप UPSC नहीं भी पढ़ रहे हो ना तो भी आपको ये जानना होगा कि अभी क्या कर दिया इन्होंने कि कोई भी आप रिटर्न करते हो पैकेज, आपको रिफंड मिलेगा, आपको एक्सचेंज मिलेगा, वारंटी गारंटी, चाहे डिलीवरी करो चाहे शिपमेंट करो, आपका जो मोड ऑफ पेमेंट हो, ग्रेवियंस रिड्रेसल मैकेनिज्म हो, पेमेंट मेथड हो, ये सारे चीजों में क्या है आपको कंट्री ऑफ ओरिजिन भी मेंशन करना अब जरूरी होगा। क्या हुआ, आत्मनिर्भर भारत बनाने की बात हुई, चाइना जब हमारे साथ क्या कर रहा था, लद्दाख पर पेंगोंग लेक में काफी सारे इशू क्रिएट कर रहा था, तो मोदी जी ने क्या बोला, हम आत्मनिर्भर भारत बनाएंगे। अब जब आत्मनिर्भर भारत बनना है तो हम जब प्रोडक्ट को क्या है मंगाते हैं, कोई भी, जैसे हमने जूते मंगाए, अब वो जूते को मंगाया, उसका कंट्री ऑफ ओरिजिन जब चाइना लिखा होगा तो हमारे देशभक्ति वहां पर जागेगी, कहीं ना कहीं तो जागेगी ना। तो हम क्या करेंगे, हम वहां पर देखेंगे कि कहाँ पर कंट्री ऑफ ओरिजिन इंडिया लिखा है, हम उस चीज को परचेस करने की कोशिश करेंगे। तो ये क्या है, तो which are necessary for enabling the consumer to make an informed decision at the pre purchase stage on its platform. तो ये सारे चीजों का जब आपको पता होगा तो आपके साथ फ्रॉड होने के चांसेस कम हो जाएंगे।
एंड ई कॉमर्स प्लेटफॉर्म में क्या होगा, तो they have to acknowledge the receipt of any consumer complaint within 48 hours, मतलब 48 घंटे में अगर आपने कंप्लेंट फाइल करी है तो ई कॉमर्स वेबसाइट को आपकी 48 घंटे में सुनवाई करना पड़ेगा और उस कंप्लेंट को एक महीने में खत्म करना पड़ेगा। सुनवाई मतलब उस कंप्लेंट की इनिशिएशन 48 घंटे में हो जाएगी, मतलब दो दिन में, और उस कंप्लेंट को एक महीने में खत्म करना होगा जब उसने रिसीव की होगी complaint under this act. And इस पर्पस के लिए उन्होंने ग्रेवियंस रिड्रेसल ऑफिसर भी बनाना होगा, मतलब अमेजॉन के पास ग्रेवियंस रिड्रेसल ऑफिसर भी होगा और अमेजॉन के जो कस्टमर सेल बैठे रहते हैं उन सबको दो दिन में उनको देखना है और तीस दिन के अंदर इसको पूरा खत्म करना है। क्लियर? फिर आता है हमारा कि सेलर, अब क्या है, सेलर मना नहीं कर सकता है अपने सामान को वापस लेने से अगर वो सामान डिफेक्टिव है, डेफिशिएंट है और डिलीवर हुआ है लेट एंड उसको अगर डिस्क्रिप्शन नहीं मिला है सेम जो कि उसकी फोटो चिपकी हुई थी। कई बार मैंने आपको एग्जांपल दिया, ईयरफोन मंगाए, ईयरफोन में वो ईयरफोन देखे थे कि वो तो ईयरफोन वायरलेस ईयरफोन थे, आ गए आपके पास वायर वाले ईयरफोन। तो ये क्या हो गया कि यहाँ पर सेलर रिफ्यूज नहीं करेगा, उसको एक्सेप्ट करना ही पड़ेगा और आपको उसका रिफंड देना ही पड़ेगा, इस कानून में साफ साफ लिखा। तो rules prohibit the e commerce companies from manipulating the price of goods और सर्विसेज। जैसे कई बार क्या होता है, अभी इस टाइम पर ऑक्सीमीटर है, है ना, ऑक्सीमीटर के दाम बहुत ज्यादा जा रहे हैं। ऑक्सीमीटर क्यों जरूरत पड़ता है? ऑक्सीजन लेवल जानने के लिए लोगों के बॉडी में। अब ये जब ऑक्सीजन लेवल जानना है तो वो बॉडी में जानेंगे। ऑक्सीमीटर के दाम अभी दो दो ढाई ढाई हजार जा रहे हैं, जिसकी कीमत दो सौ रुपए भी नहीं है, वो अभी दो ढाई हजार रुपए के बिक रहे हैं। इस केस में क्या हो सकता है, तो इस केस में जो कॉमर्स कंपनी है, ई कॉमर्स कंपनी, उनके ऊपर हम लगाम लगा सकते हैं। फिर आता है प्रोडक्ट की लायबिलिटी का कॉन्सेप्ट। तो जो भी प्रोडक्ट बनाया गया है तो वो मैन्युफैक्चरर उसके ऊपर वो लायबल होगा कि उसको उसका देना पड़ेगा। फिर पनिशमेंट का प्रावधान है कि एक्ट प्रोवाइड करता है punishment by a competent court for manufacturing and sale of adulterant. Adulterant मतलब मिलावट वाला खाना बेच देना। और पहले कन्विक्शन में क्या होगा कि उसको दो साल का लाइसेंस कैंसिल होगा और अगर बार बार उसने गलतियां करी तो उसका लाइफ टाइम का जो लाइसेंस है वो कैंसिल हो जाता है। फिर इसमें पांच लाख से ज्यादा का जो केस होगा उसके लिए अलग से पैसे लगेंगे उनको केस फाइल करने के, और पांच लाख से कम का केस होगा तो उनको पैसे नहीं देना पड़ेंगे। अमाउंट जो कि अनआइडेंटिफाइबल कंज्यूमर का होगा वो कंज्यूमर वेलफेयर फंड में चला जाएगा। मतलब ऐसा पैसा जो कंज्यूमर को हम वेरीफाई नहीं कर पा रहे कि कौन था कंज्यूमर, उसका पैसा कंज्यूमर वेलफेयर फंड में चला जाएगा। एंड स्टेट कमीशन को यहाँ पर इन्फॉर्म करना पड़ेगा सेंट्रल गवर्नमेंट के लिए क्वार्टरली वैकेंसी में क्या क्या वैकेंसी है, क्या क्या डिस्पोजल और सारे प्रावधान हमने क्या क्या किए हुए हैं। फिर इसमें प्रोवाइड करता है सेंट्रल कंज्यूमर प्रोटेक्शन काउंसिल भी, जिसमें एडवाइजरी बॉडी होगी कंज्यूमर इश्यूज में, जिसको हेड करेंगे union minister of consumer affair. मतलब ये सारा काम जो कर रही है ना कंज्यूमर का, वो कौन करता है, तो ministry of consumer affair, food and public distribution ministry ये सारा काम करती है और इसने अपने अपने जोन में अलग अलग इंचार्ज बना रखे हैं। क्लियर हो गई बात? सारा कुछ पढ़ाया है, अब इसका आंसर दे दो जिससे कि कॉन्सेप्ट आपका पूरा क्लियर हो जाए। ये सबसे हॉट टॉपिक है अभी UPSC का। They will going to ask something.
Good morning handsome, good morning Lal Bahadur. बात क्या हो रही है? बात हो रही है कंज्यूमर प्रोटेक्शन। अब ये खत्म नहीं हुआ है, ठीक है। कंज्यूमर प्रोटेक्शन एक्ट 2019 की हम यहाँ पर बात कर रहे हैं। नो, एक बार और देखो, टू एंड थ्री नहीं। तो what they are doing, they are conducting investigation into violation of consumer rights and institute complaint and prosecutions. Order कर सकते हैं recall of unsafe goods and practices, ये भी बिल्कुल सही है। और कोर्ट को पहले कन्विक्शन में उनका लाइसेंस कैंसिल होगा दो साल के लिए, और अगर उन्होंने कन्विक्शन कंटिन्यू रखा तो लाइसेंस होगा लाइफ टाइम के लिए कैंसिल। ठीक है, आंसर क्या होगा इसका? आंसर होगा इसका डी। अब इससे रिलेटेड ई कॉमर्स रूल भी बनाया गया। अभी हमने 2019 कंज्यूमर प्रोटेक्शन एक्ट पढ़ा है, ठीक है। अब कंज्यूमर प्रोटेक्शन रूल्स भी हैं। कंज्यूमर प्रोटेक्शन रूल्स ये भी वापस से कौन निकालेगा? तो this rules are notified by the ministry of consumer affair, food and public distribution. और ये कहाँ है? तो ये किसके अंदर आता है? ये आता है कंज्यूमर प्रोटेक्शन एक्ट के अंदर, जिसमें हम ऑनलाइन रिटेलर को अकाउंटेबल भी बना रहे हैं और बिजनेस को यहाँ पर ट्रांसपेरेंट भी कर रहे हैं। और इसके हाईलाइट्स क्या हैं? तो रूल्स जो हैं वो एप्लीकेबल होंगे सारे इलेक्ट्रॉनिक रिटेलर के लिए। ई रिटेलर मतलब इलेक्ट्रॉनिक ऑनलाइन रिटेलर के लिए, चाहे वो रजिस्टर होंगे इंडिया में, चाहे वो रजिस्टर होंगे अब्रॉड में, और वो ऑफर कर रहे होंगे goods and services Indian consumer को। जैसे कि अमेजॉन, वो रजिस्टर कहाँ है? अमेजॉन रजिस्टर्ड है यूएसए में। इंडिया में रजिस्टर्ड क्या है? तो इंडिया में लेट से मिंत्रा रजिस्टर्ड है। तो रजिस्ट्रेशन कहीं पे भी हो, मगर अगर वो इंडियन कंज्यूमर को सामान बेच रहा है तो वो उसका दायित्व होगा कि उसको ये रूल्स को फॉलो करना ही पड़ेगा। और ये कवर करेंगे सारे गुड्स, चाहे वो गुड्स कपड़े से रिलेटेड हो, चाहे वो गुड्स इलेक्ट्रॉनिक आइटम से रिलेटेड हो, जितने भी गुड्स ऑनलाइन सेल हो रहे होंगे मार्केट प्लेस इन्वेंट्री मॉडल के थ्रू उनको बेचना ही पड़ेगा। अब ये मार्केट प्लेस मॉडल क्या होता है? तो मार्केट प्लेस मॉडल होता है कि थर्ड पार्टी सेलर। मिंत्रा क्या है? मिंत्रा एक थर्ड पार्टी है ना, मैन्युफैक्चरर ओरिजिनल हुआ, फिर उसके बाद मैन्युफैक्चरर ने अपना किसी और को दिया, होलसेलर को दिया, और होलसेलर ने मिंत्रा को दिया। तो मिंत्रा एक क्या है? थर्ड पार्टी सेलर लिस्ट है। वो सेल करते हैं गुड्स जैसे कि ईबे या Myntra. While in the inventory model में क्या होता है कि प्लेटफॉर्म स्टॉक करते हैं goods and sell online and there are no multiple seller one product. मतलब कि वो अपना प्रोडक्ट खुद ही बनाते हैं और वो अपना प्रोडक्ट खुद ही बेचते हैं, उसको हम बोलते हैं इन्वेंट्री मॉडल। उनकी खुद की इन्वेंट्री होती है। मगर मार्केट प्लेस मॉडल में क्या है, थर्ड पार्टी आ जाती है, मैन्युफैक्चरर, जैसे अमेजॉन है, अमेजॉन में थर्ड पार्टी है, अमेजॉन, अमेजॉन ने कुछ नहीं बनाया। अमेजॉन, जैसे अमेजॉन के पास आपने देखा होगा जबरा, इसके क्या है, ईयरफोन आते हैं, है ना, या फिर हम कहेंगे किसी के भी ईयरफोन आते हैं। मेरे ईयरफोन क्या है, <laughs> मेरे जैसे ईयरफोन है, तो मेरे ईयरफोन का जो अब मैं देखूँगा तो किसी ने बनाया, फिर वो किसी ने अपने होलसेलर पार्टी को बेचा, अब वो होलसेलर क्या है, अमेजॉन को बेच रहा है, तो अमेजॉन को बेच रहा है, अमेजॉन एक थर्ड पार्टी हो गया। तो ये मॉडल कौन सा कहलाता है, ये कहलाता है market place model. And inventory model मतलब मैंने ही बनाया और मैंने ही बेच दिया, इसको हम बोलते हैं इन्वेंट्री मॉडल। तो ये मॉडल के तर्ज पर कंज्यूमर प्रोटेक्शन रूल को हम यहाँ पर लाए हैं। ई कॉमर्स एंटिटीज क्या है, तो they are required to mention country of origin of goods and services, मतलब उनको बताना पड़ेगा कि वो किस देश में बनाया गया था। एंड और इसके अलावा डिटेल क्या है, तो एक्सपायरी डेट, चार्जिंग, ये सब चीजों को उनको बताना है। सेंट्रल गवर्नमेंट को ये एम्पावर करता है कि अनफेयर ट्रेड प्रैक्टिसेस नहीं होगी, direct selling and penal action under the central consumer protection act, and e retailer और उनके जो सेलर होंगे उनको अपॉइंट करना पड़ेगा कंपनीज जो ग्रेवियंस रिड्रेसल ऑफिसर, जिससे कि वो अपनी सारी कंप्लेंट को यहाँ पर देख पाए। क्लियर? Answer this question. सभी लोग वीडियो को लाइक करते जाइए, कोई बात नहीं। सी टाइप हो गया तो UPSC में टाइप मत करना सी। वेरी गुड, ठीक है, ठीक है, ठीक है, ठीक है। तो कंज्यूमर प्रोटेक्शन रूल्स 2020 were notified by Ministry of Consumer Affair, Food and Public Distribution, बिल्कुल सही। E-commerce entities are also required to mention country of origin of goods and services, उनको बताना पड़ेगा country of origin of goods and services. Clear? अब ये इस टॉपिक का आखिरी अपना ये बचता है, वो क्या है कि यहाँ पर ड्राफ्ट गाइडलाइन है एडवर्टीजमेंट को लेकर। मतलब अभी हमने क्या देखा, कंज्यूमर के बारे में देख लिया, ई कॉमर्स के बारे में देख लिया, अब हम इनकी एडवर्टीजमेंट के बारे में देखेंगे कि ये किस तरीके का अपना यहाँ पर प्रचार कर सकते हैं। तो कंज्यूमर प्रोटेक्शन एक्ट 2019 में सेंट्रल कंज्यूमर प्रोटेक्शन अथॉरिटी बनाया। ये क्या बनाया था, ये एक रेगुलेटर बनाया था, हमने पढ़ा था under the ministry of consumer affair. ये एम्पावर करता है गाइडलाइन जिसमें अनफेयर ट्रेड प्रैक्टिसेस और प्रोटेक्शन कंज्यूमर इंटरेस्ट को वो पूरा करे। मैंने आपको एग्जाम्पल दिया, वो है लेट से फेयर एंड लवली।
फेयर एंड लवली ये क्या है, इसका बात क्या है कि फेयर भी होगा और आप बहुत खूबसूरत भी देखोगे और आप लवली भी देखोगे। तो ये सब चीजें क्या है, ये गलत हो गई। तो वो फेयर एंड लवली ने शायद उसने अपना नाम बदलकर कुछ और रख दिया, और वो जो नाम बदला है उसमें क्या हुआ कि उन्होंने अपना नाम गलत एडवर्टीजमेंट कर रहे थे इतने सालों से, इसलिए किया। फिर उनका अंदरूनी मामला भी था कि वो रेसिज्म को प्रमोट नहीं करना चाहते, इसलिए उन्होंने किया। तो ऐसे कई सारे क्या है विवाद आते हैं आए दिन, उन सब चीजों को ध्यान में रखते हुए गाइडलाइन निकाली गई है कि आप प्रचार करो तो सोच समझ कर करो। आप लोगों ने बीच में नाम सुना होगा कि मैगी खाने से हेल्दी हो जाते हैं हम लोग, वो भी क्या है एड आई थी। तो मैगी खाने से कोई हेल्दी नहीं होगा, क्योंकि वो मैगी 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 में क्या है मैदा होता है, जब मैदा होगा तो मैदा से तो कोई कभी हेल्दी बन ही नहीं सकता। तो ये सब क्या है अनफेयर ट्रेड प्रैक्टिसेस के उसमें आते हैं, इसलिए इन पर लगाम लगाने की यहाँ पर बात की। तो guideline cover all advertisement and marketing communication regardless of form, format और मीडियम। इसकी गाइडलाइन क्या है कि उसको डिस्क्लेमर करना पड़ेगा, noticeable, legible, understanding of ordinary consumer, then will be treated as misleading advertisement. मतलब एक लेमैन, चाहे वो रिक्शा वाला क्यों ना हो, चाहे कोई एक आईएएस क्यों ना हो, उन सबको जानकारी होना चाहिए कि इस पे लिखा क्या है। मतलब इतनी आसान भाषा लिखनी होगी आपको कि वो सब लोग उसको पढ़ पाए। यस, ग्लो एंड लवली। फिर एंडोसर, मतलब जितना भी डिस्क्रिप्शन, क्लेम एंड कंपैरिजन होगा, they can endorse that are made in advertisement, they appear incapable of objectively ascertained and capable of substantiation. फिर सरोगेट एडवर्टीजमेंट, सरोगेट एडवर्टीजमेंट का मतलब क्या होता है कि मेरा प्रोडक्ट है, मैंने अपने प्रोडक्ट में एक और प्रोडक्ट घुसा दिया और फिर मैं उसका भी प्रचार कर रहा हूँ, अपना भी प्रचार कर रहा हूँ। कई बार आपने देखा होगा कि भाई मेरा प्रोडक्ट है ये पेन, अब मैंने इस पेन के साथ मैंने इसके अंदर की निब का भी मैंने प्रमोट कर दिया। ऐसा सरोगेट एडवर्टीजमेंट हमारे यहाँ पर प्रोहिबिट होता है। क्यों? क्योंकि वो जो निब है वो क्या पता ऐसे कोई धातु से बनी हो, ऐसे कोई मेटल से बनी हो जो कि बिल्कुल काम की ना हो, है ना, या फिर जो बैन की गई हो। तो ऐसा कोई होगा उसको हम बोलते हैं सरोगेट एडवर्टाइजिंग। फिर आता है फ्री क्लेम। कई बार आपने देखा होगा कि भाई एक रुपए में अमेज़न का प्रोडक्ट खरीद लो, वो एक रुपए में टीवी बेच देते हैं, एक रुपए में वो जूते बेच देते हैं। तो ऐसे कोई भी एडवर्टीजमेंट होते हैं वो कंप्लीटली बैन होते हैं और वो ऐसे कभी भी किसी को खरीदना भी नहीं है अपन को, है ना। तो advertisement should not describe as a good और service as free without charge और एनी अदर सिमिलर टर्म्स। अगर कस्टमर को पे करना पड़ा है एक रुपया भी या फिर एक रुपया है तो उसको एक रुपया में ही बेचना पड़ेगा। पहले पेटीएम में बहुत होता था कि एक रुपए में ये ले लो, एक रुपए में वो ले लो। जब आप उसको पेमेंट करने जाते थे तो वो अपना डिलीवरी चार्ज दो सौ रुपये लगा देता था, तो उसका तो वो वही वसूल लिया ना उसने, एक रुपए बोलकर दो सौ रुपये का डिलीवरी चार्ज लगा दिया, तो उसने तो अपना पैसा वसूल लिया। तो ये सारी चीजें क्या है, ये सारी चीजों को हमें यहाँ पर बैन करना है। फिर ऑन बेट एडवर्टीजमेंट, मतलब shall not entice consumer to seek a purchase और goods without a reasonable prospect of selling advertised goods. एक मिनट।
ठीक है, तो ये सारी चीज़ों को हमने देखा। Now answer this question, topic अपना ये वाला खत्म होता है। टॉपिक बड़ा था मगर ये टॉपिक अंडरस्टैंडेबल था, सबको ये टॉपिक समझना आना चाहिए। Very good Mahima, Nidhi, Lal Bahadur, Devesh Pathak, Yogesh Jadhav, Aniket, handsome. ठीक है, आंसर क्या होगा इसका? आंसर होगा बोथ वन एंड टू। ठीक है, ये अपना टॉपिक खत्म हो गया कंज्यूमर प्रोटेक्शन एक्ट। किसी को कोई भी डाउट हो जल्दी से पूछो, क्योंकि ये आम नागरिक का अधिकार है। आपने ऐड भी सुना होगा, कंज्यूमर प्रोटेक्शन आम नागरिक का अधिकार, तरीके से ऐड भी आती है। किसी को कोई डाउट है? नहीं है तो फिर आगे बढ़ते हैं। अब आता है हमारा अगला topic, we will move on to, ये है फॉरेन कंट्रीब्यूशन रेगुलेशन एक्ट 2020। फॉरेन कंट्रीब्यूशन मतलब कि विदेश से आया हुआ पैसा। अब इस पैसे को हम कहाँ रखते हैं? उस पैसे को रखते हैं हम फॉरेन एक्सचेंज में। मगर जैसे कि रेमिटेंसेस हैं, रेमिटेंसेस क्या होते हैं कि किसी देश में हमारे देश का आदमी काम कर रहा है और वो हमारे देश का आदमी हमारे देश में पैसे भेज रहा है। जैसे कि केरला का आदमी कहाँ काम कर रहा है? दुबई में, ओके, और दुबई से वो पैसे भेजता, तो वो उस पैसे को क्या बोलते हैं हम? उस पैसे को बोला जाता है रेमिटेंसेस। और देश दुनिया में सबसे ज्यादा रेमिटेंसेस कहाँ आते हैं? वो आते हैं हमारे देश में। और रेमिटेंसेस किसका पार्ट है? वो है फॉरेन एक्सचेंज का पार्ट। ओके, ये टॉपिक थोड़ा सा आपको समझना होगा, आपको नहीं आएगा समझ में तो बार बार मुझसे पूछ लेना। ओके, फॉरेन कंट्रीब्यूशन रेगुलेशन में एक्ट लगाया गया, मतलब एक अमेंडमेंट एक्ट लेकर आए हैं हम। क्यों लेकर आए हैं इसमें? क्योंकि विदेश से आया हुआ पैसा काफी ज्यादा क्या है, टेररिज्म में काफी ज्यादा एनजीओ के थ्रू क्या हो गया, स्मगलिंग होना शुरू हो गई। अब वो स्मगलिंग क्या हो गई, चाहे वो ड्रग्स की स्मगलिंग हो या फिर अपने गन की स्मगलिंग हो। तो जब बाहर से पैसा आने लगता है तो आपने जाकिर खान का नाम सुना होगा, जाकिर हुसैन, आई थिंक जाकिर खान नाम था उसका, जो कि मुस्लिम थे और वो प्रीचर थे। तो उनके ऊपर क्या है, उनका टीवी चैनल था, उसके ऊपर काफी सारे क्या रेस्ट्रिक्शंस लगाए गए थे। क्यों? क्योंकि उनके टीवी चैनल को बाहर से फंडिंग मिलती थी, बाहर से मतलब दुबई जैसी कंट्री या गल्फ जैसी कंट्री से उनको फंडिंग मिलती थी।
ठीक है। तो इन सब चीजों को क्या बोला जाता है? फॉरेन कंट्रीब्यूशन, मतलब देश में, हमारे देश में बाहरी देश का पैसा आना, कंट्रीब्यूशन होना। मगर हर बार जो कंट्रीब्यूशन होता है वो गलत कामों के लिए नहीं होता। आपने कभी देखा होगा जैसे कि कभी फ्लड आ गया, अब फ्लड आया तो कनाडा ने हमारी हेल्प करी, है ना, या फिर फ्लड आया तो काफी कोई और देश है उन्होंने हमारी हेल्प करी, तो उस फ्लड को पूरा करने के लिए, या फिर अर्थक्वेक आया तो अर्थक्वेक में हमने किसी की, जैसे नेपाल की हम हेल्प करा था जब हमने 2016 में देखा था नेपाल में एक भूकंप आया था, तो ऐसे केसेस में फॉरेन का कंट्रीब्यूशन होना हमेशा गलत नहीं होता, अच्छा भी होता है। और उन चीजों में क्या है, हमने एक एक्ट बनाया है जिसका नाम है फॉरेन कंट्रीब्यूशन रेगुलेशन एक्ट। अब ये जो फॉरेन कंट्रीब्यूशन रेगुलेशन एक्ट है उसने रिप्लेस किया है फॉरेन कंट्रीब्यूशन रेगुलेशन एक्ट 2010 को। इसका नाम क्या है? 2020। रिप्लेस इसको किया है फॉरेन कंट्रीब्यूशन रेगुलेशन एक्ट FCRA 2010, ठीक है। हाँ, जाकिर नायक, यस। अब इसमें एक चीज आपको जानना होगा, एक होता है फेरा, ठीक है, और एक होता है फेमा। ओके, फेरा क्या होता है? फॉरेन एक्सचेंज रेगुलेशन एक्ट और फॉरेन एक्सचेंज मैनेजमेंट, ठीक है। यहां पर क्या है, फॉरेन एक्सचेंज रेगुलेशन एक्ट और एक है foreign exchange management act. Okay, foreign exchange regulation act में ये आया था 1973 में। ये कानून कब आया? 1973 में। फॉरेन एक्सचेंज मैनेजमेंट एक्ट ये आया है 1999 में वाजपेयी के टाइम पे। ये कब आया? इंदिरा गांधी के टाइम पे। दोनों में क्या था डिफरेंस, ये हमें यहाँ पर जानना है, क्योंकि हम यहाँ पर पढ़ रहे हैं फॉरेन कंट्रीब्यूशन। ओके, तो फेमा जो है, फेमा अभी है, फेरा पहले था। फेरा में क्या था, फेरा को 81 सेक्शंस थे इसमें और इसमें 49 सेक्शंस हैं। फेरा कंसीव किया गया था with the notion that foreign exchange एक स्केर्स रिसोर्सेज है, मतलब कि जो बाहर का पैसा आ रहा है वो एक हमारे देश में घातक है। अब इस टाइम पे ऐसा क्यों माना गया? क्योंकि 1973 के टाइम पे हमारे यहाँ पर क्या हुआ, इंडिया पाकिस्तान के साथ काफी तनाव रहते थे, चाइना के साथ काफी तनाव रहते थे, तो हमने क्या देखा कि बाहरी पैसे को हम सोच समझ के मंगाएंगे। मगर 1999 के टाइम जब हमारे यहाँ पर हमने कारगिल वॉर को जीत लिया था, उस टाइम हमने क्या किया, हमने फॉरेन एक्सचेंज को एक एसेट माना, मतलब कि एक वैल्यूएबल कीमत माना कि हाँ बाहर से जो पैसा आ रहा है वो गलत नहीं आ रहा है, वो एक सही कामों के लिए भी पैसा आ रहा है। फेरा जो रूल्स थे वो फॉरेन पेमेंट रेगुलेट करते थे, फेमा के जो थे वो इंक्रीज करते थे foreign exchange reserves in India. जैसे कि हमारे यहाँ पर क्या है, फॉरेक्स, जिसको हम बोलते हैं ना current account deficit. Current account deficit को अगर हमें खत्म करना है, कम करना है, तो कैसे करेंगे? बाहर के पैसे से ही तो करेंगे ना, और उससे ही तो हम तेल खरीदेंगे वापस जाके। तो फोकस क्या होता है यहाँ पर फेमा का, वो करता है promote foreign payment and foreign trade. इसका ऑब्जेक्टिव क्या है? मैनेजमेंट करना। इसका ऑब्जेक्टिव क्या है? कंजर्वेशन करना, मतलब ये थोड़ा कंजर्व था, ये मैनेज कर रहा था फॉरेन एक्सचेंज के बाहर के पैसे को। इसमें ऑथोराइज पर्सन क्या था, वो वाइडेंट था। इसमें ऑथोराइज पर्सन को नैरो माना गया था, मतलब कि जो भी पर्सन है उसको शक की निगाहों से देखते थे और यहाँ पर शक की निगाहों से नहीं देखते थे। यहाँ पर जो बैंकिंग यूनिट है वो आता था डेफिनेशन ऑफ ऑथराइज पर्सन, और यहाँ पर बैंकिंग यूनिट को ऑथराइज पर्सन नहीं माना।
इन सब चीजों को ध्यान में रखते हुए क्या किया हमने, ट्रांसफरिंग ऑफ आरबीआई की रिक्वायरमेंट यहाँ पर जरूरत पड़ती थी। बाद में क्या किया, एक्सटर्नल ट्रेड एंड रेमिटेंसेस को लाने के लिए आरबीआई का अप्रूवल हमने खत्म कर दिया। तो फेमा और फेरा में ये अंतर है। अभी हमारे देश में क्या चलता है, फेमा चलता है, जिसमें आरबीआई की अप्रूवल नहीं चाहिए बाहर से पैसा मंगाने के लिए सर्टेन लिमिट तक। अगर उससे ज्यादा का पैसा आएगा तो आरबीआई की अप्रूवल लगेगी, है ना। इसी चीज में फॉरेन कंट्रीब्यूशन रेगुलेशन एक्ट आता है जो रेगुलेट करता है flow of foreign fund to voluntary organisation. तो ये जो फॉरेन कंट्रीब्यूशन रेगुलेशन एक्ट है, इसका मतलब क्या हुआ, बाहर का पैसा आना और वो रेगुलेट किसको करेगा, वो करेगा वॉलंटरी ऑर्गेनाइजेशन। मेरे और आपके घर में अगर बाहर से पैसा आ रहा है तो उसको हम क्या बोलेंगे, उसको हम बोलते हैं रेमिटेंसेस। मगर मेरे और आपके घर के अलावा कोई वॉलंटरी ऑर्गेनाइजेशन, किसी एनजीओ के पास पैसा आ रहा है, उस पैसे को क्या बोला जाता है, उस पैसे को रेगुलेट करते हैं फॉरेन कंट्रीब्यूशन रेगुलेशन एक्ट के तहत। ऑब्जेक्टिव क्या होता है कि कोई भी पैसा एंटी नेशनल एक्टिविटी में ना लगा सके। जैसे कि हमने क्या किया, हमारे देश में जम्मू एंड कश्मीर में काफी सारा क्या है, टेररिज्म रहता है, तो ऐसी एक्टिविटीज में वो पैसा ना लगा सके, इसलिए फॉरेन कंट्रीब्यूशन रेगुलेशन एक्ट को हम लेकर आए। इस एफसीआरए को कौन रेगुलेट करता है, तो इस एफसीआरए को रेगुलेट करता है हमारे अमित शाह की मिनिस्ट्री, वो है मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर, जो एक्सेप्ट भी करती है और यूटिलाइज भी करती है फॉरेन कंट्रीब्यूशन को इंडिविजुअल के थ्रू, एसोसिएशन के थ्रू और किसी कंपनी के थ्रू। फॉरेन कंट्रीब्यूशन एक डोनेशन होता है और transfer of any currency, any security और आर्टिकल जो कि एक स्पेसिफाइड लिमिट से होगा और फॉरेन सोर्स से आ रहा होगा, और इसकी specified limit time and again bar bar define होती रहती है। अब इस कंट्रीब्यूशन में अमेंडमेंट क्या किए गए हैं वो हमें यहाँ पे याद रखना है। तो देखो, फॉरेन कंट्रीब्यूशन एफसीआरए 2020, इसका डिफरेंस एफसीआरए 2010 से क्या है, तो इसमें पब्लिक सर्वेंट को भी ऐड किया गया है एफसीआरए के लिस्ट में। पहले क्या होता था कि कोई भी पब्लिक सर्वेंट, कोई भी क्लर्क, कोई भी आईएएस अगर बाहर से पैसा मंगाता था तो वो पैसा को एफसीआरए के अंदर गाइडलाइन नहीं होते थे, मतलब वो पैसा मंगाएगा उसकी कोई जांच पड़ताल नहीं होगी। अभी क्या है, public servant include any person who is in service और पे ऑफ द गवर्नमेंट और remunerated by the government for the performance of any public duty, तो वो क्या माना जाएगा, वो पब्लिक सर्वेंट माना जाएगा और वो एफसीआरए के अंदर आता है। बहुत इंपॉर्टेंट चीज है, याद रखिएगा ये। क्लियर। अब ये प्रोहिबिट करता है एक्सेप्ट फॉरेन फंड, किसके लिए, कोई भी इलेक्शन के कैंडिडेट के लिए। कल मैंने आपको इलेक्टोरल बॉन्ड पढ़ाया था। इलेक्टोरल बॉन्ड क्या था, तो इलेक्टोरल बॉन्ड स्कीम में कोई भी इंडिया का नागरिक या कोई भी इंडिया का कॉर्पोरेट इलेक्टोरल बॉन्ड इशू कर सकता है एसबीआई के ब्रांच में जाकर। तो वहां पर क्या था, सिटीजन ऑफ इंडिया। यहां पर क्या है, कोई भी इलेक्शन कैंडिडेट में बाहर का नागरिक हमारे यहाँ पर कंट्रीब्यूट नहीं करेगा। किसी भी एडिटर, चाहे हिंदू हो चाहे इंडियन एक्सप्रेस हो, उसका पब्लिशर हो, वो कभी भी क्या है पैसा एक्सेप्ट नहीं करेगा बाहरी देश से। कोई भी जज, कोई भी गवर्नमेंट सर्वेंट, कोई भी मेंबर ऑफ एनी लेजिस्लेचर वो बाहर का पैसा एक्सेप्ट नहीं करेगा। अगर एक्सेप्ट करता है तो उसको जांच पड़ताल बिठाई जाएगी और प्रॉपर तरीके से उसकी चेन ऑफ कमांड रखेंगे। अब ट्रांसफर ऑफ फॉरेन कंट्रीब्यूशन, ये क्या है? तो foreign contribution can not be transfer to any other person अगर उसका, उस पर्सन का रजिस्टर नहीं है टू एक्सेप्ट फॉरेन कंट्रीब्यूशन, मतलब unless such person is also registered to accept foreign contribution. दोनों जगह से सहमति होना चाहिए फॉरेन को एक्सेप्ट करने के लिए। एंड ये अमेंडमेंट प्रोहिबिट करता है transfer of foreign contribution to any other person, मतलब जिसके पास पैसा आना है उसी के पास पैसा आएगा, थर्ड अकाउंट में पैसा नहीं जाएगा। मेरा एक दोस्त है, मुझे उसको बीस हजार भेजने हैं, है ना, मगर उस दोस्त के पास फोन पे नहीं है या फिर उस दोस्त के पास गूगल पे नहीं है, तो मैंने क्या किया, मैंने इस दोस्त को दिया और मैंने इससे कहा कि भाई इसको कैश निकाल कर बीस हजार रुपये दे दो। ये काम मैं इंडिया में कर सकता हूँ, मगर अगर मुझे बाहर से किसी दोस्त के साथ करना है तो मैं ये काम नहीं कर सकता, उसके लिए मुझे proper chain of command manage करनी ही पड़ेगी। यहाँ तक क्लियर हो गया। अब इन सब चीजों के लिए Aadhaar card, passport and OCI card जो है रजिस्ट्रेशन की जरूरत पड़ेगी। Adds that any person seeks prior permission registration must provide Aadhaar number for all its office bearer, director, etcetera. And in case of foreigner, अगर कोई फॉरेनर है इंडिया में और उसको पैसे चाहिए हैं तो उसको पासपोर्ट की कॉपी लगेगी या फिर उसके पास ओसीआई कार्ड होल्डर होगा उसको उसकी कॉपी लगेगी। यहाँ तक बात क्लियर है सभी को? देखो ये एक्ट है, हम क्या पढ़ रहे हैं, ये कानून पढ़ रहे हैं जो सरकार ने बनाए हैं, और इन कानूनों में लंबे लंबी चीजें लिखी होंगी, तो इनको आपको जानना है, समझना है। एक बार जहां जान गए और समझ गए ना तो कभी दिक्कत नहीं होगी। अब what is this FCRA account? तो जो हम बाहर से पैसा मंगा रहे हैं जिसको हम बोलते हैं एफसीआरए, तो फॉरेन कंट्रीब्यूशन कोई वॉलंटरी ऑर्गेनाइजेशन कर सकती है। अब वो वॉलंटरी ऑर्गेनाइजेशन का ऐसा नहीं होगा कि उसका मुंबई में अकाउंट है, उसका बंगाल में अकाउंट है, ऐसा नहीं चलेगा। फॉरेन से अगर पैसा कोई वॉलंटरी ऑर्गेनाइजेशन मंगा रही है तो उसको पैसा का एक ही अकाउंट होगा, उसका ब्रांच होगी, वो होगी नई दिल्ली में, और वो ब्रांच होगी किसकी, एसबीआई की। मतलब कि अगर हमने बाहर से पैसा मंगाया है तो वो केवल एसबीआई की ब्रांच में ही पैसा आएगा। कोई भी एनजीओ अगर पैसा मंगाता है तो उसको अपना अकाउंट कहाँ खोलना पड़ेगा, उसको अकाउंट खोलना पड़ेगा नई दिल्ली में, और नई दिल्ली की एसबीआई ब्रांच में उसको अपना अकाउंट खोलना पड़ेगा, और उसका एफसीआरए अकाउंट एक अलग से अकाउंट खुलेगा as notified by the central government. कोई भी fund other than the foreign contribution should be received और deposited in this account only. Clear? और person may open another FCRA account in any scheduled bank of their choice for keeping और utilizing the received contribution. मतलब एक बार एफसीआरए अकाउंट तो नई दिल्ली में उसको खोलना ही है, अब जब उसके पास पैसा आ गया तो वो एफसीआरए अकाउंट से कहीं और अकाउंट भी खोल सकता है किसी भी शेड्यूल कमर्शियल बैंक में, वो बाद में चल जाएगा, मगर पहला पैसा कहाँ आएगा, पहला पैसा आएगा एसबीआई की नई दिल्ली की ब्रांच में। क्लियर हो गई बात? फिर आता है restrictions in the utilization of the foreign contribution. अब कुछ उसमें रोक भी लगाई गई है। वो रोक, सबसे बड़ी रोक क्या है कि 50% तक। यहां पर क्या है, if a person accepting foreign contribution is found guilty of violating, कोई भी एक्ट का जो प्रावधान है उसको अगर वो वायलेट करता है तो अनयूटिलाइज जो फॉरेन कंट्रीब्यूशन होगा उसको यूटिलाइज करेंगे only with the prior permission of the central government. मतलब उसका पैसा वहां पे ब्लॉक हो जाएगा और वो ब्लॉक हुआ पैसा तभी खुलेगा जब सेंट्रल गवर्नमेंट उसको अनुमति देगी।
अमेंडमेंट ऐड करता है गवर्नमेंट को कि वो रेस्ट्रिक्ट करेगा usage of unutilised foreign contribution for such person based on summary enquiry and pending of such act. Clear? Answer this question. आज सुबह सुमित्रा महाजन की भी डेथ हो गई ना, सीताराम येचुरी जो सी पी आई के हेड हैं उनके बेटे की भी डेथ हो गई। तो भाई अब जो है पॉलिटिशियन की भी डेथ होने लगी है। Okay, be aware, be sincere, corona जो है वो बढ़ता जा रहा है। ऑल्दो शायद सुमित्रा महाजन की कोरोना की वजह से नहीं हुई। तो Ministry of Home Affair regulate the acceptance and utilization of foreign contribution by individuals, associations and companies. ये बिल्कुल सही है। Foreign contribution is the donation और transfer of any currency, security और article by a foreign source. की डेफिनेशन यही होती है। ठीक है, आंसर क्या होगा इसका? आंसर होगा बोथ वन एंड टू। अब आगे क्या है, इनका लाइसेंस का रिन्यूअल का प्रोसेस क्या है? तो इनको लाइसेंस हर छह महीने में रिन्यू करवाने की पर्सन की जरूरत होगी। मतलब every person who has given a certificate of registration, तो उनको रिन्यू करवाना पड़ेगा लाइसेंस हर छह महीने में। ये काफी ज्यादा स्ट्रिक्ट किया है सरकार ने। क्यों? क्योंकि एनजीओ जो हैं अगर वो मदद भी करते हैं तो सबसे बड़े स्कैम भी एनजीओ के अंदर ही होते हैं। एंड अमेंडमेंट ऐड करता है कि government conduct an enquiry before renewing a certificate, जिससे कि वो इंश्योर कर देंगे कि जो उनकी एनजीओ है या फिर कोई भी स्पेसिफाइड कैटेगरी है उसमें उन्होंने अपना क्राइटेरिया फुलफिल किया है या नहीं किया। अब इसमें एक सबसे बड़ा क्या हुआ कि ये जो है इनको रेस्ट्रिक्शंस लिमिट है। रेस्ट्रिक्शंस लिमिट क्या है कि अपने एडमिनिस्ट्रेटिव एक्सपेंसेस में, देखो एनजीओ का काम क्या है, दूसरों की भलाई करना है ना। अब दूसरों की भलाई सौ रुपए अगर आपके पास आए हैं और मैंने आपको डोनेट किए हैं तो आपका कर्तव्य क्या बनता है कि आप बीस परसेंट क्या है अपने सैलरी दे दो, अपने लोगों की सैलरी दे दो, बाकी का काम जो है अस्सी परसेंट, मतलब मेरे अस्सी रुपए जो है वो आप क्या लगाओगे, सेवा में लगा दोगे। ये तो ही तो दायित्व बनता है। आप उसमें से अपनी सैलरी भी निकालोगे, मगर अस्सी परसेंट जो पैसा होगा वो कहाँ लगा दोगे, सेवा में लगा दोगे, जिस पर्पज के लिए मैंने आपको डोनेट किया। यहाँ पर क्या बोला गया कि आप बीस परसेंट से ज्यादा पचास परसेंट तक पैसे लगाओ, मगर पचास परसेंट से ज्यादा एडमिनिस्ट्रेटिव एक्सपेंसेस में आप पैसा नहीं लगाओगे। आपको पचास परसेंट एडमिनिस्ट्रेटिव एक्सपेंसेस में पैसा लगाना है और बाकी का पैसा जिस पर्पस के लिए लिया है उसी पर्पस के लिए आप लगाओगे, और ये चीज आपको देखना पड़ेगा। It was, I don't know.
Suspension of registration. तो under this act government may suspend the registration of a person for not exceeding 180 days. मतलब 180 दिन में क्या है, 6 महीने वही हो गया ना। Suspension may be extended up to an additional 180 days. Okay, तो answer this, he didn't die. मैंने तो शशि थरूर का ट्विटर हैंडल देखा सुबह, मैं लिखा था मर गई। <laughs> मैं भी फेक न्यूज स्प्रेड कर रहा हूँ। <laughs> सॉरी यार। Even some news channel has also commented on Shashi Tharoor's death. So every person who has given a certificate of registration must renew the certificate within 6 months of expiration. मतलब 6 महीने के अंदर उसको एक्सपायर के रजिस्ट्रेशन का रिन्यूअल करना है। FCRA must use more than 50% of the contribution for administrative expenses. मतलब 50% ज्यादा एडमिनिस्ट्रेटिव एक्सपेंसेस नहीं होना चाहिए। ओके, तो आंसर क्या होगा इसका? आंसर होगा बोथ 1 एंड 2। अब आता है हमारा एनजीओ। एनजीओ कौन होते हैं? एनजीओ होते हैं सेवा करने वाले ऑर्गेनाइजेशन, जो कि होते हैं वॉलंटरी इन नेचर, मतलब कि इनके पास कोई भी इनकी पैसा जो है वो खुद का प्रोडक्शन से कमाया गया पैसा नहीं होगा, कोई भी मैन्युफैक्चरिंग से कमाया गया पैसा नहीं होगा, और कोई भी इनका मोटिव जो होगा वो मोटिव होगा ओनली एंड ओनली सेवा करना। ठीक है, इनका मोटिव ये नहीं होगा कि ये मोटिव में प्रॉफिट को कमाए, मतलब they will not generate any profit, और जो भी प्रॉफिट होगा वो वापस से कहाँ लगाया जाएगा, तो जो भी प्रॉफिट होता है उस पैसे को वापस से वो सेवा में लगा, सेवा मतलब हेल्प में लगा देते हैं। क्लियर। अब इन एनजीओज में दिक्कत क्या है, ये एनजीओ तो हमारे देश में खूब सारे हैं, लगभग 3-4 लाख एनजीओ हैं, मगर उन और भी उससे ज्यादा एनजीओ हैं, मगर उन एनजीओ की दिक्कत यह है कि वो एनजीओ जो है जम्मू एंड कश्मीर के या फिर लेफ्ट विंग एक्सट्रीमिज्म वाले एरिया में काफी ज्यादा फैल चुके हैं, और in the name of that voluntary services what they are doing, they are accepting voluntary contribution, they are accepting money. Money कहाँ से ले रहे हैं वो? लोगों से, और उस पैसे को कहाँ लगाने लगे हैं, वो पैसे को लगाने लगे हैं गलत कामों में। ओके, मतलब ऑन रिकॉर्ड क्या है, अच्छे काम दिख रहे हैं, मगर ऑफ रिकॉर्ड वो काफी सारा टेररिज्म को प्रमोट करने लगे। इसीलिए मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर ने टाइटन किए हैं fund received by the NGO, मतलब उन्होंने यहाँ पर लगाम लगाने की बात करी हुई है। अब एनजीओ और उनका इंपॉर्टेंस क्या है, तो एनजीओ को डिफाइन किया गया है वर्ल्ड बैंक ने as a not for profit organisation जो परस्यू करते हैं activities for relief suffering, promote the interest of the poor, protect the environment, provide basic social services and undertaking community development. And.
ये जो ऑर्गेनाइजेशंस होते हैं वो कतई गवर्नमेंट से कहीं उनका कोई लेना देना नहीं होता। They have a legal status and registered us as trust, society, private limited and non profit company. मतलब ये रजिस्टर होंगे या तो किसी ट्रस्ट के बेसिस पे या सोसाइटी के बेसिस पे या private limited non profit company के बेसिस पे ये रजिस्टर्ड होते हैं। हमारे देश में हमारा जो संविधान है वो नाइनटीन वन सी में क्या बोलता है, राइट टू फॉर्म एसोसिएशन बोलता है। मतलब हम एनजीओ को बना सकते हैं, एसोसिएशन कोई भी हो सकता है, कोऑपरेटिव सोसाइटी हो सकता है, कोई भी एक एनजीओ हो सकता है। आर्टिकल 43 क्या बोलता है, promote cooperative in rural area. तो मतलब डीपीएसपी भी प्रमोट करता है एनजीओ को और हमारे फंडामेंटल राइट भी प्रमोट करते हैं। एंड कंकरेंट लिस्ट में हमारे एनजीओ मेंशन होते हैं as a charitable institutions, charitable and religious institutions. आप लोगों को पता होना चाहिए, बड़े से बड़े कॉलेजेस, बड़े से बड़े इंस्टीट्यूशंस, बड़े से बड़े हॉस्पिटल, आपने सुना होगा कि ये चैरिटेबल हॉस्पिटल है, ये ये हॉस्पिटल है, वो चैरिटेबल है, इसका मतलब ये नहीं है कि वो फ्री में चल रहा होगा, नहीं, उसको इतना पैसा आता है कि आप सोच भी नहीं सकते। क्यों? क्योंकि उनका रेगुलेशन अभी तक इतना ज़्यादा नहीं था। अब प्रोविजंस क्या है regarding the regulations of NGO in India, तो वही मैंने आपको फेमा और फेरा बताया था। तो फेरा पहले था, बाद में क्या आया, फेमा आया। तो फेमा ने क्या किया कि देयर आर सर्टेन एनजीओज जो कि रजिस्टर्ड होते हैं फेमा के अंदर and continue to disburse fund to various associations in India. मतलब वो एक्सेप्ट करते हैं फेमा के थ्रू फंड को और फिर वो आगे जाके फंड को क्या है, डिसबर्स करते हैं। फेमा किसके अंदर रजिस्टर्ड है, तो फेमा रेगुलेट करता है मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस, यहाँ पर मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर नहीं होगा। ओके, तो देखो हमारा फॉरेन कंट्रीब्यूशन कौन देखता है, मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर्स, मगर फॉरेन का जो पैसा आया वो कौन देखेगा, वो देखेगा ministry of finance. And introduce to consolidate and amend the law related to foreign exchange with the objective. Objective क्या है, एक्सटर्नल ट्रेड एंड पेमेंट को देखना। And separate law foreign contribution regulation act बनाया गया था 2010 में, जो इनेक्ट करता है मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर। देखो एफसीआरए किसके अंदर है, होम अफेयर के अंदर, एंड फेमा किसके अंदर है, मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस के अंदर। और होम अफेयर क्या करेगा, मॉनिटर करेगा फंड जो कि हम एनजीओ को डोनेट करते हैं। क्लियर? Okay, answer this. Like share तो कर दो बच्चों।
Yes, fake news is spreading now, one type of it's the work of people. Corona इसी से तो चल रहा है, फेक न्यूज़ फेक। एक मेरे लिए कल गार्ड मिले, मैंने बोला आपको वैक्सीन लगवा दी आपने, तो ही टोल्ड मी कि नहीं नहीं वैक्सीन से ही तो फैल रहा है कोरोना। आई वॉज शॉक्ड। अच्छा, फिर उनको थोड़ा समझाया, उन्होंने बोला कि हाँ अब हम लगवाएंगे। अरे तुम कहाँ जस्टिस फॉर सुशांत आ गए यार, बेटा यहाँ UPSC की पढ़ाई करनी है। Organizations are not part of the government but have a legal status and are registered as trust, society, private limited, non-profit company. Okay, तो ये हो गया इसका ये। एंड फेमा रिप्लेसेस फेरा, तो भाई मैंने उल्टा लिखा है यहाँ पर, सी नहीं होगा इसका आंसर। फेरा ने रिप्लेस किया है फेमा को, फेमा ने फिर रिप्लेस नहीं किया फेरा को। आंसर इसका वन होगा, सी नहीं होगा। अभी समझे, फेरा रिप्लेसेस फेमा। अब आता है हमारा अगला, cigarette and other tobacco product regulation of trade and commerce production supply and amendment bill. ये क्या है, तो जो बच्चे अभी ये वीडियो देख रहे हैं और वो अगर सिगरेट पीते हैं, और मेरे बच्चे तो जो भी मतलब आप लोग वीडियो देखते होगे वो शायद 21 साल के हो गए या 18 से 21 के बीच के हो गए या फिर 21 से 25 के बीच में होंगे, ठीक है। ये क्या है हमारा 18 से लेके 25 तक के आप सभी लोग वीडियो देखते हो। इसमें क्या है, एक गाइडलाइन निकाली है, किसने निकाली है, ministry of health and family welfare. मतलब टोबैको से रिलेटेड कौन सी मिनिस्ट्री इन्वॉल्व है, तो टोबैको से रिलेटेड इन्वॉल्व है ministry, ministry of health and family welfare, and include करते हैं सर्टेन अमेंडमेंट। अमेंडमेंट क्या है, increase the legal smoking age of 28 से 21 साल। मतलब अब 21 साल का बच्चा जो है वो सिगरेट पिएगा, 21 साल से छोटा बच्चा जो है वो सिगरेट नहीं पिएगा। फिर क्या है, इन्होंने बैन कर दिया है लूज सिगरेट पे। फिर उन्होंने स्मोकिंग जो है एयरपोर्ट, रेस्टोरेंट एंड होटल में ये बैन कर दिया है, और इसका जो फाइन है वो बढ़ाकर कर दिया है दो हज़ार रुपये। मतलब दो हज़ार रुपये की देना पड़ेगा अगर उनको फाइन लगता है कहीं पर भी वो सिगरेट पीते हैं जहाँ की सिगरेट मना होगा। और इनको स्ट्रिक्ट पनिशमेंट दिया जाएगा, इम्पोजिशन ऑफ पेनाल्टी होगा फॉर मैन्युफैक्चरिंग और इंपोर्टिंग इलिसिट सिगरेट और टोबैको प्रोडक्ट। मतलब जो भी टोबैको प्रोडक्ट्स होंगे वो सब चीज़ें आपको यहाँ पर इलिसिट सिगरेट वगैरह में यहाँ पर लगेगा। अच्छा एक चीज़ बताइए कि सिगरेट पे कौन सा टैक्स लगता है, एडवेलोरम टैक्स लगता है या स्पेसिफिक टैक्स लगता है? ओके, मैंने क्या बोला आपको, ministry of health and family welfare, इन्होंने ये गाइडलाइन निकाली है, 21 साल आपको याद रखना है, लूज सिगरेट नहीं बेचेंगे, एयरपोर्ट, रेस्टोरेंट, होटल में ये काम नहीं होगा, और फाइन जो होगा स्मोकिंग का वो दो हज़ार रुपये होगा, और strict punishment and imposition of penalty होगा for imposing cigarette of tobacco product. Clear हो गई बात? तो ये सब क्या है, ये गाइडलाइन याद रखनी है। अब ये मत बोलना कि UPSC में मतलब लूज सिगरेट अभी नहीं मिलती है, है ना, लूज सिगरेट मिलती है।
एक चीज़ याद रखो, कोरोना में क्या हो रहा है, कोरोना में आपके जो चेस्ट है, है ना, आपके जो फेफड़े हैं, वो फेफड़ों में दिक्कत आ रही है। अब खूब सिगरेट पियो दबा के, उसके बाद कोरोना हो जाए, कोरोना होगा तो फिर मरोगे ना, क्योंकि आपकी सिटी स्कैन में लंग्स डैमेज दिख जाएंगे आपके 75% तक। पहले ही आप पे अगर लंग्स डैमेज होंगे, चाहे लंग्स 25% ही डैमेज क्यों ना हो, तो उसके बाद आपको सांस लेने में तो तक-, तकलीफ होगी, आपका ऑक्सीजन लेवल तो डाउन होगा। इसलिए सिगरेट विगरेट जो है ना, ये सब फालतू की चीज़ है। And I am very serious about this कि ये सब चीज़ें फालतू में ध्यान नहीं रखना। तो लीगल स्मोकिंग एज कितनी है अभी? 21 साल है। And ban on loose of cigarette, मतलब लूज सिगरेट अभी यहाँ पे नहीं मिलती। ऐसा नहीं है कि देश में नहीं होता, बिहार में दारू बैन है फिर भी मिलती है, गुजरात में दारू बैन है फिर भी मिलती है, बट कानून है, UPSC के लोग हैं हम लोग, हमें ये पढ़ना है। अब आता है एयरक्राफ्ट अमेंडमेंट बिल, जिसको पार्लियामेंट ने यहाँ पर पास किया। ठीक है, क्या है ये? एयरक्राफ्ट अमेंडमेंट बिल जिसको पार्लियामेंट ने पास किया। बिल अमेंड करता है 1934 का एक्ट, रेगुलेट करता है manufacturing, use, sale and licence of civil aircraft. Civil aircraft का मैन्युफैक्चरिंग, उनका यूज, उनका सेल और उनका लाइसेंस को लेकर यहाँ पर उन्होंने क्या है, गाइडलाइन निकाली हुई है। ये प्रोवाइड करता है स्टैट्यूटरी स्टेटस, मतलब कॉन्स्टिट्यूशनल स्टेटस नहीं है, क्या है, स्टैट्यूटरी स्टेटस प्रोवाइड करता है तीन बॉडीज के लिए। एक है director general of civil aviation, जो कि ओवरसाइट एंड रेगुलेटरी फंक्शंस देखते हैं। सिविल एविएशन के जो bureau of civil aviation securities हैं, जो कि सिक्योरिटी का काम करते हैं, और जो कि एक्सीडेंट इन्वेस्टिगेशन ब्यूरो को देखते हैं, एयरक्राफ्ट एक्सीडेंट इन्वेस्टिगेशन ब्यूरो, जो कि देखते हैं investigation related to aircraft accident and incidents. ये तीनों चीजें क्या है, ये तीनों चीजें स्टेट्यूटरी स्टेटस इनको मिल चुका है। और किसके अंदर मिला है, तो ये मिला है एयरक्राफ्ट अमेंडमेंट बिल 2020, जो कि पार्लियामेंट ने पास किया। ये एम्पावर करता है डीजीसीए को कि ये 1 करोड़ तक का फाइन लगा सकते हैं airline, airport and other aviation entities अगर उन्होंने अपना गाइडलाइन को फॉलो नहीं किया तो। क्लियर? यस, अगर 21 साल से नीचे का कोई जेल हो जाएगा, नहीं पिएगा, मतलब पिएगा तो। Tobacco is cause of cancer, yes it is. और वो जेल में कौन से जाएगा? जुवेनाइल वाले जेल में जाएगा। अगर 18 से कम का बच्चा होगा तो वो जुवेनाइल वाले गेट जेल में जाएगा, और 18 से 21 साल का बच्चा होगा और वो सिगरेट पीते हुए पकड़ा गया तो वो जाएगा अडल्ट जेल में। डी कैसे होगा इसका answer? Very good Yogesh, very good Mahima.
तो ये जो हमारा एक्ट है वो प्रोवाइड करता है statutory status to the three pre existing body. एक है director general of civil aviation, bureau of civil aviation security और तीसरा है aircraft accident investigation bureau. Okay, यहाँ पर एयरपोर्ट अथॉरिटी ऑफ इंडिया को नहीं है, तो ये होगा इसका आंसर बी। क्लियर? यस, वो नहीं है स्टैट्यूटरी। अभी ये जो हम एक्ट है ना उसकी बात करते हैं ना। अब आता है सबसे इंपॉर्टेंट टॉपिक और सबसे मजेदार टॉपिक, वो है बैटिंग इन इंडिया। बैटिंग मतलब क्या होता है? जुआ और ये सब चीज़ों के बारे में क्या होता है उसको हम बोलते हैं बैटिंग। अब बैटिंग तो पुराने टाइम से चली आ रही है, महाभारत में भी हमने देखा था कि वो क्या करते थे, वो द्रौपदी, और उस समय आपने सुना होगा कि उन्होंने द्रौपदी को दाव पे लगा दिया था, जो भी उनकी स्टोरी थी। तो बैटिंग पुराने समय से इंडिया में है, मगर इस बैटिंग को ब्रिटिशर्स ने क्या कर दिया, बैन कर दिया। अब ब्रिटिशर्स ने बैन किया, ये बहुत अच्छा काम किया, मगर हमारे देश में बैटिंग तो आज भी होती है। बैटिंग मतलब क्या होता है, ये जुआ वगैरह खेलना। अब हमारे देश में बैटिंग आज भी है, तो हमारे देश में बैटिंग को ध्यान में रखते हुए कई सारे कानून बनाए गए और कई सारे स्टेट्स हैं जो कि बैटिंग को अलाउ भी करते हैं। अब बैटिंग और गैम्बलिंग में अंतर क्या होता है? तो बैटिंग जब एक्ट बन जाएगा तो गैम्बलिंग कहलाता है। ओके, इसको अपन देखते हैं। तो ministry of state of finance, इन्होंने क्या किया, इन्होंने अपनी बात रखी कि हमें बैटिंग को क्या कर देना है, लीगलाइज कर देना है। और यही बात जो है वो करी थी लोढ़ा कमेटी की रिपोर्ट ने। And Lodha committee is related to what? तो जब आईपीएल में स्कैम हुए थे तो आईपीएल में स्कैम को देखने के लिए कमेटी बनाई गई थी। उस कमेटी का नाम क्या था? उस कमेटी का नाम था लोढ़ा कमेटी। अब ये गैम्बलिंग लेजिस्लेशन जो है वो इंडिया में वो कैसे होते हैं? तो बैटिंग, बैटिंग का मतलब क्या होता है? That validate the activity of gambling. मतलब गैम्बलिंग क्या होगा, जुआ होगा, और बैटिंग एक लीगल टर्म हो जाता है। And gambling is a generic term while betting is a structured agreement. मतलब दो पार्टी के बीच में अगर स्ट्रक्चर्ड एग्रीमेंट हो जाता है, जैसे आप कसिनो में जाओगे तो कसिनो में गैम्बलिंग नहीं होती है, कसिनो में बैटिंग होती है। क्यों? क्योंकि वहां पर स्ट्रक्चर्ड तरीके से काम होगा। गैम्बलिंग में क्या होगा, वो एक जेनेरिक टर्म है कि मैं जुआ खेल रहा हूं तो वो गैम्बलिंग हो गया। तो पब्लिक गैम्बलिंग एक्ट 1867 जो कि ब्रिटिशर्स लेके आए थे, वो एक जनरल कानून था जो गवर्न करते थे हमारे देश में गैम्बलिंग इंडिया में। उसके अलावा there is no central law जो कि गवर्न करेंगे ऑनलाइन गैम्बलिंग इन इंडिया। आपने देखा होगा ड्रीम इलेवन पर टीम बनाओ, ये करो वो करो, मैं ड्रीम इलेवन पर टीम बना रहा हूँ, ये सब क्या है? ये सब गैम्बलिंग को ही तो प्रमोट करते हैं और बैटिंग को प्रमोट करते हैं। मगर ऑनलाइन गैम्बलिंग का हमारे, हमारे देश में कोई कानून ही नहीं है। फिर भी हमारे देश में क्या हो रहा है, ऐसी गैम्बलिंग को हम प्रमोट कर रहे हैं। क्यों प्रमोट कर रहे हैं? क्योंकि जैसे आपने पोकर सुना होगा, कई लोग तो खेलते भी होंगे यहाँ पर। पोकर क्या है कि पोकर में जिसमें वो सनी लियोनी उसकी ब्रांड एम्बेसडर है, तो वहां पे क्या हो रहा कि वो लोग ऑनलाइन गैम्बलिंग करते हैं कि आपको पेटीएम में तुरंत पैसे आ जाएंगे, ड्रीम इलेवन में भी क्या है तुरंत पैसे आ जाएंगे। तो ये सब गैम्बलिंग और बैटिंग का कई सारे स्ट्रक्चर हैं। ऑनलाइन गैम्बलिंग जो है इंडिया में उसका अभी एक स्पेसिफिक कानून नहीं है, मगर ऐसा नहीं है कि कानून नहीं है तो हम उसमें कुछ करेंगे नहीं।
गैम्बलिंग और बैटिंग दोनों क्या है, ये दोनों स्टेट सब्जेक्ट हैं, इसलिए अभी तक क्या है, सेंट्रल गवर्नमेंट ने कोई भी इस पे कानून नहीं बनाया। However gambling is not defined under the gambling legislation of a state. India का जो लॉ है वो डिस्टिंग्विश करता है हर एक गेम को to be a game of skill and a game of chance, and ये डिफरेंशिएट करता है fantasy sport from traditional betting. मतलब गेम ऑफ स्किल, इंडिया का जो लॉ है वो क्या बोलता है कि गेम ऑफ स्किल और एक होता है गेम ऑफ चांस। जैसे कि आपने लूडो खेला, उसमें क्या है, आपको कई सारे चांसेस मिले, मगर आपने स्किल दिखाया। स्किल कैसे दिखाया? आपने ड्रीम इलेवन पर टीम बना के आपने स्किल दिखाया है ना। तो ड्रीम इलेवन पे आपने बोला कि कैप्टन होगा कोहली और वाइस कैप्टन होगा क्या, कोई और धोनी होगा। अब जब आपने ड्रीम इलेवन पर टीम बनाई और आपने क्या किया, आप वो जीत गए उसमें, तो आपका गेम ऑफ स्किल काम में आया, आपका गेम ऑफ चांस काम में नहीं आया। तो हमारा जो कानून है वो गेम को डिफ्रेंशिएट करता है game of skill and game of chance, और ये डिफ्रेंशिएट करता है fantasy sports from traditional betting. Traditional betting में क्या होता है, जैसे कि आप पत्ते खेलने बैठे तो आपके पास लूडो खेला, लूडो में पांच आ गया, तो वो क्या हुआ, गेम ऑफ चांस हुआ, वहां पर स्किल काम में नहीं आई। स्किल काम कहाँ आई, ड्रीम इलेवन पे आई। क्लियर हो गई ये बात? तो fantasy sports betting is legal but it is a game of skill. क्यों हुआ? क्योंकि वो स्किल का गेम है। ये बात क्लियर है? सबको जाके ज्ञान देना ये वाला, क्योंकि बहुत कम लोगों को ये ज्ञान होता है कि हमारे देश में लीगल क्यों है। क्यों? क्योंकि हमारे यहाँ पर गेम ऑफ स्किल होता है। ये सब ड्रीम इलेवन वगैरह और poker, this are game of skill. Clear? मैंने क्या बोला, दो प्रकार के होते हैं कानून इंडिया में। इंडिया ने गेम ऑफ स्किल और गेम ऑफ चांस दो अलग अलग रखा हुआ है। मतलब हमारा जो देश का कानून है 1867 का कानून, वो क्या बोलता है, गेम ऑफ स्किल को हम अलाउ करते हैं, गेम ऑफ चांस को हम अलाउ नहीं करते। गेम ऑफ स्किल का मतलब क्या हुआ, मेरे पास कला है कि मैं चूज कर सकता हूं कि विराट कोहली अच्छा खेलेगा, क्योंकि मुझे पता है कि विराट कोहली अच्छा खेलता है। मैं कभी किसी और को वो नहीं बोलूंगा कि आप कैप्टन, जैसे आपने ड्रीम इलेवन पे कभी देखा होगा तो उसमें कैप्टन और वाइस कैप्टन बनाने होते हैं। मैं कभी ये नहीं बोलूंगा कि अश्विन मेरा कैप्टन होगा, क्यों? क्योंकि अश्विन केवल बॉलिंग करता है, बैटिंग नहीं करता। तो मेरे पास स्किल है कि मुझे पता है कि कोहली बैटिंग करेगा और अच्छा स्कोर कर सकता है, तो ये मेरा क्या हुआ, ये मेरा हुआ स्किल। और गेम ऑफ स्किल जो है हमारे देश में अलाउ होता है। ट्रेडिशनल बैटिंग में क्या होता है, ट्रेडिशनल बैटिंग होती है game of chance. Game of chance का मतलब क्या हुआ कि मैंने लूडो खेला, लूडो में मेरे पाँच आ गए। अब जब मेरे पाँच आ गए तो वो मेरा लक बाय चांस हुआ ना, मतलब मेरे लक अभी उसमें एक भी आ सकता था, उसमें छह भी आ सकता था, तो वो क्या हो गया, वो एक तरीके का प्रोबेबिलिटी हो गया। तो ये प्रोबेबिलिटी यहाँ पर बैन है, मतलब हमारे देश ये लक बाय चांस जो होता है ना कि हम भगवान पे विश्वास करते हैं और मैंने लगा दी अपनी सारी प्रॉपर्टी दाव पे लगा दी, नहीं, मैं अपनी प्रॉपर्टी सारी तब दाव पे लगाऊँगा जब मेरे पास गेम ऑफ स्किल होगा। और हमारे देश में गेम ऑफ स्किल अलाउ है, हमारे देश में गेम ऑफ चांस अलाउ नहीं है। अभी क्लियर हो गया। और ये दोनों जो हैं गेम ऑफ बैटिंग और गेम गैम्बलिंग में क्या है कि बैटिंग क्या होता है, बैटिंग एक ऑर्गेनाइज्ड होता है। जैसे आप कभी गोवा में कसिनो में जाओगे तो वहां पर बैटिंग होगी, वहां पर बैटिंग होती है। अब जब आप एक गैम्बलिंग करोगे, जैसे चार लोग हैं पत्ते खेल रहे हैं, तो वो क्या कर रहे हैं, वो गैम्बलिंग कर रहे हैं। वो एक जेनरिक टर्म है जिसको इलीगल माना गया। ओके, जब आप स्ट्रक्चर कर दोगे गैम्बलिंग को तो वो बन जाता है बैटिंग, और बैटिंग वैलिडेट कर देते हैं हमारे इंडिया में, और गैम्बलिंग वैलिडेट नहीं होती। ये डिफरेंस है बस, ठीक है। चलो अब gambling under the gambling legislation does not include. अब देखो गैम्बलिंग में क्या क्या इंक्लूड नहीं है, तो हॉर्स रेस, ये भी क्या हुआ, गेम ऑफ चांस हुआ। Game of skill, game of skill excluding under the gambling act and by the court's judgement, मतलब कुछ स्किल्स एक्सक्लूडेड हैं मगर कुछ स्किल्स इंक्लूडेड भी हैं। फिर लॉटरी, ये भी क्या है, एक्सक्लूडेड है, है ना, ये इंक्लूड नहीं होता है अंडर द गैम्बलिंग। क्यों? क्योंकि regulated by the lottery law of India. ऐसा नहीं है कि ये बैन नहीं है, हमारे यहाँ पर लॉटरी आपने देखा होगा कि बंगाल में लॉटरी अलाउ होती है, केरला में लॉटरी अलाउ होती है। क्यों होती है? क्यों? क्योंकि ये गोवा में लॉटरी अलाउ होती है। क्यों? क्योंकि वो लक बाय चांस हो जाता है। यहाँ पर लक बाय चांस लॉटरी अलग हो जाती है, lottery is together a different thing. और फैंटेसी स्पोर्ट्स में हमारा जो अपोनेंट होता है वो दूसरा ह्यूमन बीइंग होता है, rather than a book makers like the traditional betting. इसलिए क्या होगा कि हमारे देश में फैंटेसी स्पोर्ट्स अलाउ है, लॉटरी अलाउ है, मगर लॉटरी का कानून अलग है। गैम्बलिंग के अंदर लॉटरी नहीं आता। Game of skills, game of skills भी हमारे इसमें अलग से कानून बनाए गए हैं। And betting on a horse, ये क्या है, इंक्लूड नहीं किया, क्योंकि हॉर्स की भी हमारे यहाँ पर बैटिंग कई कई देशों में आपने देखा होगा, कई कई स्टेट्स में हॉर्स की जो बैटिंग होती है वो क्या होती है, बैन नहीं की गई है, मगर मोस्ट ऑफ द स्टेट्स में हमारे देश में बैटिंग क्या है, बैन है। अब देखो मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन कहाँ से बनता है, क्वेश्चन बनता है कि कौन से दो स्टेट्स हैं जो कि गैम्बलिंग को अलाउ करते हैं। तो देखो ऑनलाइन गैम्बलिंग को अलाउ करने वाले सिक्किम एंड नागालैंड हैं जो कि ऑनलाइन गैम्बलिंग को अलाउ करते हैं। And there are also states जैसे कि तेलंगाना जो पॉलिसी ऑफ जीरो टॉलरेंस, मतलब स्ट्रिक्टली गैम्बलिंग को मना करता है, चाहे वो ऑनलाइन होगा चाहे वो ऑफलाइन होगा। एंड कंट्रीज हैं जैसे कि ऑस्ट्रेलिया है, यूके है, साउथ अफ्रीका है, इन सब में उन्होंने लीगलाइज कर रखा है। इसी चीज को लेकर हमारे यहाँ पर लोढ़ा कमेटी की रिपोर्ट आई थी 2015 में, जिसने एडवोकेट किया था लीगलाइज करने के लिए betting in cricket and match fixing को भी उन्होंने क्या माना, क्रिमिनल ऑफेंस माना, है ना। मगर इन्होंने क्या बोला कि आप बैटिंग को इलीगल लीगल कर दो, गैम्बलिंग को नहीं बोला। इन्होंने क्या बोला, बैटिंग को हमें लीगल करना है। तो this was recently echoed by law commission in 276 report, मतलब उन्होंने मना कर दिया। क्लियर?
मतलब कुल मिला के याद रखो, बैटिंग जो है वो एक ऑर्गेनाइज होती है, गैम्बलिंग ऑर्गेनाइज नहीं होती है। गैम्बलिंग और बैटिंग दोनों ही स्टेट सब्जेक्ट होते हैं। और गैम्बलिंग में क्या है कि गैम्बलिंग में आपका कई सारे स्टेट्स हैं, जैसे सिक्किम है और नागालैंड है जिन्होंने अलाउ किया है, तेलंगाना ने गैम्बलिंग को स्ट्रिक्टली मना किया है। और जो हमारे ऑनलाइन फैंटेसी गेम होते हैं वो क्या कहलाते हैं, वो लक बाय चांस नहीं होते हैं, वो गेम ऑफ स्किल होते हैं। और गेम ऑफ स्किल्स जो है हमारा कानून अलाउ करता है, बाकी चीज़ों को वो अलाउ नहीं करता। Very good Mahima, very good Devesh, very good. Clear? So gambling and betting, these both are state subjects and gambling is not defined under the gambling legislation of a state. ये बिल्कुल सही है। And betting is a term जो वैलिडेट करता है activity of a gaming, gambling. तो ये क्या होगा, आंसर होगा इसका बोथ वन एंड टू, इसका आंसर आके आपको मिल जाएगा। क्लियर हो गई बात? तो what we have learn so far, हमने सारे लेजिस्लेशंस को यहाँ पर देख लिया। ओके, तो अभी तक हमने जुडिशरी भी देख लिया, सेंटर स्टेट रिलेशन भी देख लिया, कॉन्स्टिट्यूशन में क्या क्या लूप होल्स हैं वो भी देख लिया। फिर इसके बाद हमने क्या देखा, कॉन्स्टिट्यूशन में क्या क्या पावर्स हैं वो भी देख लिया। आज हमने कानूनों के बारे में भी पढ़ लिया। तो ये सारे हमने टॉपिक अभी कवर कर लिए। अगली क्लास में जो कि अपनी दो बजे अभी क्लास होगी, उस दो बजे वाली क्लास में एक नए टॉपिक के साथ आएंगे और पॉलिटी का नाइन्थ लेक्चर हम वहां पर कंप्लीट करेंगे। क्लियर हो गई बात? किसी को कोई भी डाउट हो देख लेना, पीडीएफ मैंने ऑलरेडी वहां पर शेयर कर दी है और अभी इसकी भी पीडीएफ वहां पर शेयर कर दूंगा, तो आपका ये कॉन्सेप्ट पूरे क्लियर हो जाएंगे। पॉलिटिक्स से कोई भी क्वेश्चन गलत नहीं होना चाहिए किसी का भी, ठीक है। At the end TJLIV is my code, you can avail ten percent discount here. And Tarkeshwar Jain PSIR is my Telegram channel. Like share and subscribe ये ज़रूर करना है, इसमें कोई पैसे नहीं लगने और लोन लेने में भी कोई पैसे नहीं लगने हैं। जो बच्चे जो कि अभी भी सोच रहे हैं कि उनका वीक पॉइंट है कुछ भी सब्जेक्ट में, they can avail the facility of Unacademy's loan और वो सारी चीज़ें आपको मिल जाएंगी। कहाँ पे अपनी दो बजे यहीं पर क्लास होगी, यूट्यूब पर ही। हाँ, पीडीएफ आपको मिलेगी ये टेलीग्राम पे, Tarkeshwar Jain PSIR, ये टेलीग्राम का चैनल है, आपको पीडीएफ मिल जाएगा, ठीक है। चलिए, will meet at two PM. Okay okay.